नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official और आज की इस वीडियो में Crown सामान्य ज्ञान का जो बुक है उसका हम science पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं। इससे पहले हमने history पूरा कंप्लीट कर लिया। बहुत जल्द आप लोगों को तीनों का मिला के, हालांकि चारों का, प्राचीन, मध्यकालीन, आधुनिक और विश्व का जो इतिहास है वो चारों मिला के एक Master Video मिल जाएगा, दस से बारह घंटे का होगा, तो उसको भी देख लीजिएगा। अभी हम science में पहले biology स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि आजकल biology से अधिक प्रश्न आ रहे हैं। एग्जाम से पहले आपका पूरा तो हो ही जाएगा, पर biology पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं। फिर जैसा आप लोगों का कहोगे, मतलब जैसे भूगोल का भी होता है, अर्थशास्त्र का भी होता है, तो वो भी हम कर देंगे। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अभी शुरू कर रहे हैं एक्सरसाइज ट्वेल्व, जीव विज्ञान। तो इंट्रोडक्शन है। वीडियो कुल जो है वो पेज नंबर चार सौ छियासठ से लेकर पाँच सौ उनतीस तक है, यानी अप्रॉक्स अगर हम बात करें तो ये आपका चालीस और इधर तीस, यानी सत्तर पेज का है। तो कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी कर लें, तो एक ही वीडियो में तीन चार एक्सरसाइज या उससे भी अधिक होता है, ठीक है ना। तो आपको जो एक्सरसाइज पढ़ने का मन हो स्किप करके उस पर पहुंच जाइएगा। जो भी सब्जेक्ट आपका कमज़ोर है, टॉपिक कमज़ोर है, उस हिसाब से पढ़िएगा, तो वो आपको और अधिक हेल्प करेगा। तो अभी तो अपना इंट्रोडक्शन ही है biology. विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीवधारियों का अध्ययन किया जाता है जीव विज्ञान कहलाता है। जीव विज्ञान के अंतर्गत हम मुख्यतया जीवधारियों का यानी सजीव का अध्ययन करते हैं। biology शब्द ग्रीक भाषा के वायोस अर्थात जीवन और लोगोस यानी लॉजिकल होता है स्टडी, अध्ययन, इससे बना हुआ है। biology शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग अठारह सौ दो ईस्वी में लेमार्क और ट्रिवेर्नस ने किया था। लेमार्क थे फ्रांस के और ट्रिवेर्नस थे जर्मनी के। अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है। फादर ऑफ biology कौन है? अरस्तु। फादर ऑफ biology अगर होगा तो अरस्तु। और इसमें दो पार्ट है, जंतु विज्ञान है और वनस्पति विज्ञान है। जंतु में जानवर का अध्ययन करते हैं, ठीक है ना, जानवर, और पेड़ पौधा वनस्पति में, वन है ना, यानी पेड़ पौधे का अध्ययन। तो जो जंतु विज्ञान है उसके भी पिता है अरस्तु। जंतु विज्ञान जो जानवर वाला है उसका भी क्या हुआ? अरस्तु हुआ, इसका अलग है। तो याद रखिएगा, ओवरऑल जीव विज्ञान की बात हो या जंतु विज्ञान की बात हो, दोनों का फादर कौन हो जाएगा? अरस्तु हो जाएगा। क्लियर। जीव विज्ञान के दो प्रमुख भाग हैं, जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान। जंतु विज्ञान के अंतर्गत जंतु का अध्ययन करते हैं, जिसके जनक कौन है? अरस्तु है। वहीं वनस्पति विज्ञान के अंतर्गत हम वन का, पेड़ पौधे का अध्ययन करते हैं, इसके जनक हैं थियोफ्रेस्टस। थियोफ्रेस्टस। जीव विज्ञान की प्रमुख शाखाओं का जनक यहाँ दिया गया है, जैसे कि जीव विज्ञान, इसके जनक हैं अरस्तु। जीव विज्ञान के जनक अरस्तु। जंतु विज्ञान का भी अरस्तु। कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, जीव और जंतु दोनों के अरस्तु।
वनस्पति विज्ञान थियोफ्रेस्टस, वनस्पति विज्ञान थियोफ्रेस्टस। वर्गिकी, वर्गिकी के हैं लीनियस, वर्गिकी के लीनियस। अनुवांशिकी ग्रेगर मेंडल, ग्रेगर मेंडल। जीवाश्मिकी Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci वही है जो मोनालिसा का पेंटिंग बनवाए थे, वही जीवाश्मिकी फोसियल्स का। चिकित्सा शास्त्र हिप्पोक्रेटस, जो चिकित्सा जो छात्र होते हैं मेडिकल के उनको हिप्पोक्रेटस का ही शपथ दिलाया जाता है, तो ये प्रश्न आता है। सूक्ष्म जीव विज्ञान लुई पास्चर, लुई पास्चर। आधुनिक भ्रूण विज्ञान वॉन वेयर, वॉन वेयर। जीवाणु विज्ञान लिवेनहॉक, जीवाणु विज्ञान का लिवेनहॉक। कवक विज्ञान माइकेली, माइकेली है कवक विज्ञान के। प्रतिरक्षा विज्ञान एडवर्ड जेनर, एडवर्ड जेनर। कोशिका विज्ञान रॉबर्ट हुक, कोशिका विज्ञान का रॉबर्ट हुक। भारतीय पारिस्थितिकी आर मिश्रा, भारतीय पारिस्थितिकी आर मिश्रा। भारतीय वायरोलॉजी, भारतीय virology R S Kashyap, R S Kashyap. भारतीय शैवाल विज्ञान A O A Iyengar, M A M O A, M O A Iyengar, भारतीय शैवाल विज्ञान का। अब आगे यहाँ जीव विज्ञान की कुछ प्रमुख शाखाएं दिया गया है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये सब। अनुवांशिकी, जीवों के अनुवांशिकी लक्षणों की वंशानुगति का अध्ययन, अनुवांशिकी। आगे है सूजनिकी, सुजनिकी यूजिनिस, ये अनुवांशिकी के आधार पर मानव जाति की आने वाली पीढ़ियों में सुधार का अध्ययन, जो आगे जो जनरेशन आएगा उसमें सुधार के लिए। आगे है जीवाश्मिकी, जीवाश्मिकी प्लेनियंटोलॉजी, प्लेंटियोलॉजी, जीवधारियों में जीवाश्मों का अध्ययन, जीवाश्मिकी। देखिए इस टाइप का जो प्रश्न है इसको एग्जाम में इंग्लिश और हिंदी ट्रांसलेशन दिया ही रहता है, देख लीजिएगा, क्योंकि जैसे इसका प्रश्न है हिंदी कीजिएगा आसानी से टिक कर पाइएगा, तो जरूर यूज कीजिएगा। आगे क्रायोजेनिक्स, क्रायोजेनिक्स जीव के शरीर पर शीत का प्रभाव, जब जैसे क्रायोजेनिक ईंधन है तो वो भी शीत ईंधन ही, शीत टाइम में वो यूज किया जाता है, तो क्रायोजेनिक तो शरीर पर भी शीत का प्रभाव। और इस बार 2021 का जो नोबेल प्राइज मिला वो भी इसी से जुड़ा हुआ था। आगे है हर्पेटोलॉजी, हर्पेटोलॉजी सरीसृपों का अध्ययन, हर्पेटोलॉजी सरीसृप का अध्ययन। पोमोलॉजी फलों का अध्ययन, पोमो। आगे है फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी शैवालों का अध्ययन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें एग्जाम में मैं कम से कम 3 से 4 बार गलती किया हूँ एग्जाम में, तो इसको अच्छे से पढ़िए। फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी देखिए होता क्या है ना कि फंगस, ठीक ना, एफ से होता है, और ये फाइकोलॉजी एफ, ठीक ना, एफ, तो एफ एफ नहीं मिलाना है, ठीक ना, एफ एफ नहीं मिलाना है।
फाइको अगर होगा तो शैवाल कीजिएगा, फाइको अगर होगा तो शैवाल कीजिएगा, माइको होगा तो कवक कीजिएगा, माइको होगा तो कवक होगा, ठीक ना। माइकोलॉजी कवक, यानी माइक जो आप मैके गए ना, मायके ससुराल गए तो आपको कवक लगा हुआ पावरोटी दिया, ठीक है ना। ऐसे करके याद कीजिए, कैसे भी कीजिए, गलती नहीं होना चाहिए। फाइकोलॉजी शैवाल, यानी अगर आप जैसे चापाकल पे गए वहाँ पे शैवाल लगा हुआ है, कदरी लगा हुआ है, तो आप लोग क्या फिसल जाइएगा, फिसलना, ठीक है ना, फाइको फिसल जाना, फाइको फिसल जाना, शैवाल, ठीक है ना। और माइकोलॉजी कवक, अब आई थिंक याद रहेगा एग्जाम में। आगे है सिल्वीकल्चर, सिल्वीकल्चर वन विज्ञान, सिल्वीकल्चर वन और विज्ञान से। सेरीकल्चर रेशम प्राप्त करने वाले कीट पालने का अध्ययन, सेरीकल्चर। रोग विज्ञान पैथोलॉजी, रोग की प्रकृति, कारण, लक्षणों का अध्ययन, रोग विज्ञान पैथोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन, ऑर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन। ऑफियोलॉजी, ऑफियोलॉजी होता है सर्पों का अध्ययन, सांपों का अध्ययन, ऑर्फियोलॉजी। आगे मिर्मिकोलॉजी, मिर्मिकोलॉजी चींटियों का अध्ययन, मिर्मिकोलॉजी चींटियों का अध्ययन। एपीकल्चर, यह है मधुमक्खी पालन, एपीकल्चर मधुमक्खी पालन। पीसीकल्चर मछली पालन का अध्ययन, पीसीकल्चर मछली पालन का अध्ययन। एरेक्नोलॉजी, एरेक्नोलॉजी होता है मकड़ियों का अध्ययन, एरेक्नोलॉजी मकड़ियों का अध्ययन। सूक्ष्म जैविकी, सूक्ष्म जैविकी सूक्ष्म जीवों का अध्ययन, सूक्ष्म जैविकी सूक्ष्म जीवों का अध्ययन। कोलेलॉजी, कोलेलॉजी मानवीय सौंदर्य का अध्ययन, मानवीय सौंदर्य का अध्ययन। राइनोलॉजी, ये होता है जंतु के नाक, कान और गले का अध्ययन, राइनोलॉजी। नेक्स्ट एक्सरसाइज है हमारा जीवधारियों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म्स। जीव विज्ञानियों ने जीवों की पहचान, नामकरण तथा वर्गीकरण की तकनीक विकसित की। जीवों को उनके गुणों, जनन, स्वभाव, भोज्य स्वभाव आदि के आधार पर बांटा गया। चूंकि यह वर्गीकरण जैविक लक्षणों के आधार पर किया गया, इसीलिए इसे जैविक वर्गीकरण कहा गया। जैविक वर्गीकरण। स्वीडिश प्राकृतिक वैज्ञानिक लीनियस, कोरोलस नीलियस, कोरोलस लीनियस ने अपनी किताब सिस्टेमा नेचुरी में वर्गीकरण की व्यवस्था तैयार की। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये सिस्टेमा नेचुरे किनका पुस्तक है? लीनियस का, लीनियस। साथ ही उन्होंने सत्रह सौ अंठावन में द्विपद नाम पद्धति, जो बायोनोमियल नोमेनक्लेचर है, इसकी संकल्पना रखी। जो दो नाम होता है ना, जैसे मानव का होमोसेपियंस है, दो नाम है, तो ये किसका देन हुआ? लीनियस का हुआ, लीनियस। इनका पुस्तक सिस्टेमा नेचुरे। द्विनाम पद्धति, बायोनोमिनल नोमेनक्लेचर। इस पद्धति के अनुसार प्रत्येक जीव के नाम में दो शब्द होते हैं। पहला शब्द वंश, यानी वो होता है जेनेरिक, और दूसरा नाम जो होता है वो होता है जाति का, पद का, स्पीसीज।
अगर आपको इसमें कंफ्यूजन होता है वंश और जाति में तो उसका आप इंग्लिश टॉपिक पकड़िएगा जी और एस। जैसे ए बी सी डी अगर हम पढ़ते हैं तो पहले जी आता है और फिर बाद में एस आता है, तो इसीलिए पहले जेनेरिक और फिर स्पेसीज, ठीक ना, याद रह जाएगा। जेनेरिक पहले होता है और स्पेसीज, जैसे होमोसेपियंस में होमो क्या होगा, जेनेरिक होगा, और होमोसेपियंस जो है वो क्या होगा, स्पेसीज होगा। तो ऐसे करके आप जो कंफ्यूजन होता है ना उससे दूर रहिएगा, या तो सबको रहता है कंफ्यूजन से दूर रहिएगा। वंश नाम को अंग्रेजी के बड़े अक्षर, जाति का जो नाम अंग्रेजी के छोटे अक्षर से शुरू होता है। वंश जो पहले वाला आता है, जेनेरिक वाला जो है वो क्या होता है, कैपिटल से, बड़े से स्टार्ट होता है, और जो बाद का नाम स्पेसीज जो होता है वो क्या होता है, छोटे से। इसको एग्जाम्पल समझिए, जैसे मनुष्य के लिए होमोसेपियंस, तो एच यहाँ पे कैपिटल होगा और सेपियंस का एस जो होगा वो स्मॉल होगा, इसको कैपिटल नहीं करना है। किसी जीव के वैज्ञानिक नाम में स्पेसीज के बाद उस व्यक्ति का नाम दिया जाता है, जैसे कि होमोसेपियंस लिन लगा दिए, ठीक ना, ये मतलब हुआ, मतलब होमोसेपियंस ये जो नाम है किसने रखा, लीनियस ने रखा। तो यही है, व्यक्ति का नाम लगा दिया जाता है स्पेसीज के बाद, यानी ये स्पेसीज है उसके बाद। जिसने सबसे पहले उसका नाम किसी विज्ञान जर्नल में प्रकाशित किया हो, जैसे कि करेला जो होता है, खाने वाला करेला, ठीक ना, उसका क्या है, मोमोरेडिका, मोमोरेडिका करेंटिया, मोमोरेडिका चैरेंटिया, यह नाम अधूरा है। इसके बाद अगर लिन नहीं लगाया जाए, अतः करेला को इस प्रकार लिखा जाएगा, मोमोरेडिका करेक्टिनिया लिन। इसका अभिप्राय यह हुआ कि लियन, लीनियस ने सर्वप्रथम इस पौधे का विवरण प्रकाशित किया था। अब यहाँ पे कुछ जीवों का वैज्ञानिक नाम दिया गया है, जैसे मनुष्य का होमोसेपियंस, मनुष्य का होमोसेपियंस, गाय का बोस इंडिकस, बोस इंडिकस, बिल्ली फेलिस डोमेस्टिका, फेलिस डोमेस्टिका, कुत्ता का केनिस फैमिलरीज, केनिस फैमिलरीज, मेढक राना टिग्रीना, राना टिग्रीना। आगे है बाघ, टाइगर का पैंथेरा टिग्रिस, पैंथेरा टिग्रिस, आम का मैग्नीफेरा इंडिका, मैग्नीफेरा इंडिका, गेहूं ट्रेटिकम एस्टिवम, ट्रेटिकम एस्टिवम, धान, धान का ओरिजा एस्टिवा, ओरिजा एस्टिवा, आलू का सोलेनम ट्यूबरोसम और गुड़, गुड़ जो सॉरी गुड़हल जो कैनिना रोज होता है उसका है हैवेकस, हैवेकस रोसासिनेनिसिस, नीम, नीम का आजाडिरिक्टा इंडिका, आजाडिरिक्टा इंडिका, सरसों मस्टर्ड, बरासिका कैम्पेस्ट्रिस, बरासिका कैम्पस्ट्रिस, इमली, इमली का टेमेरेंडियस इंडिका, टेमेरेंडियस इंडिका। यहाँ पे कुछ कुछ मतलब जो और इम्पोर्टेंट है, जो आपका राष्ट्रीय होता है ना, जैसे पैंथेरा टिग्रिस ये बाघ का है, वैसे ही मोर का पावो पावो क्रिस्टेटस आम राष्ट्रीय फल है। मैग्नीफेरा इंडिका, तो जो सब राष्ट्रीय है ना उसका याद रखिएगा थोड़ा। जैसे एक और कमल का फूल होता है उसका नेलेम्बो करके कुछ आता है, अगर आपको पूरा याद है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, नेलेम्बो से स्टार्ट है, ठीक है ना, तो याद रखिएगा ये। आगे आपका टेक्सोनॉमिक कोटि, आई थिंक नेलेम्बो ल्यूसीफेरा होता है, नेलेम्बो ल्यूसीफेरा, ठीक ना, कमल का, तो याद रखिएगा। आगे आपका टेक्सोनॉमिक कोटि, टेक्सोनॉमिक कैटेगरीज, सभी वर्गीकरणों में मूल इकाइयों का क्रमबद्ध वर्ग होता है जिसे टेक्सोनॉमिक कोटि कहा जाता है। सभी कोटियां एक साथ मिलकर टेक्सोनॉमिक पदानुक्रम बनाता है। जैसे कि आप एक किंगडम दिया गया है, नीचे से स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना, जैसे ऊपर दिया गया टेक्सोनॉमिक क्रम, पहले होता है स्पेसीज जाति, फिर जीनस, जाति के बाद जीनस, उसके बाद फैमिली यानी कुटुंब, उसके बाद ऑर्डर, फिर क्लास, और उसके बाद डिवीजन या फाइलम, डिवीजन या फाइलम, और फिर वो बनता है पूरा किंगडम, जो एनिमल किंगडम हो सकता है या फिर प्लांट किंगडम हो सकता है। एक बार इसको फिर से रिपीट कर लीजिए, पूछा जाता है। Species, genus, family, order, class और फाइलम। आगे है जीवधारियों का पांच जगत वर्गीकरण, five kingdom classification of organisms, जो विकेटियर है, नाम याद रखिएगा, विटकर, विटकर ने उन्नीस सौ उनहत्तर में, जिस वर्ष इसरो का स्थापना हुआ था, जिस वर्ष इसरो का स्थापना हुआ था, इससे 100 साल पहले क्या हुआ था, अठारह सौ उनहत्तर में दो अक्टूबर को गांधी जी का जन्म हुआ था। तो विक्टर जो थे उन्नीस सौ उनहत्तर में द्विध किंगडम वर्गीकरण के स्थान पर पांच किंगडम प्रस्तावित किया। ये काफी इंपॉर्टेंट है। इससे लीनियस में हमने क्या पढ़ा, दो जगत प्रणाली का नाम दिया। वैसे ही जो विटकर थे इन्होंने पांच जगत प्रणाली, पांच जगत वर्गीकरण किया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पूछा जाएगा, पांच जगत प्रणाली किसकी, मतलब किसके अनुसार है, तो विटकर के द्वारा, विटकर के द्वारा। कौन कौन सा है, मोनेरा, प्रोटिस्टा, कवक यानी फंगी, प्लांटी और एनिमिलिया। तो देखिए इसमें प्लांटी जो प्लांट का नाम होगा तो वो बोल दीजिएगा प्लांटी का है, एनिमल तो एनी जो एनिमेलिया है, जो भी एनिमल है वो बोल दीजिएगा। इसमें आपको मोनेरा, प्रोटिस्टा और कवक, इसका एग्जाम्पल जो नीचे है वो याद करना आपके लिए बेहद जरूरी है, क्योंकि ये कई बार पूछा गया है। मोनेरा, मोनेरा में सभी प्रोकैरियोटिक जीवों को रखा जाता है। प्रोकैरियोटिक सेल का टाइप होता है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, वो हम जब कोशिका चलेगा उसमें पढ़ेंगे, पर थोड़ा समझ लीजिए। प्रो मतलब हुआ कि स्टार्टिंग, ठीक है ना, ऐसा सेल, ऐसा कोशिका जिसमें केंद्रक नहीं हो, न्यूक्लियस जिसमें नहीं होगा, उसे हम कहते हैं प्रोकैरियोटिक, अर्ध विकसित कोशिका, ठीक है ना। और जिसमें कोशिका हो गया, केंद्रक हो गया, उसे हम कहते हैं यूकैरियोटिक जीव। ओके, तो मोनेरा में क्या हो गया कि उसमें सेल तो है पर उस सेल में न्यूक्लियस नहीं होगा, ठीक ना, मतलब काफ़ी छोटा छोटा होगा और विकसित होने वाला टाइप होगा। और आई थिंक आप समझ रहे होंगे कि प्रोकैरियोटिक जीव को रखा जाए किसमें, मोनेरा में। जैसे बैक्टीरिया, एंटीनोमाइसिटीज तथा प्रकाश संश्लेषण साइनोबैक्टीरिया। इसमें केंद्रक और अन्य झिल्ली युक्त अंग नहीं होते हैं, लेकिन अधिकांश मोनेरा के सदस्यों में कोशिका भित्ति कठोर होती है। सेलवाल होता है ना बाहर वाला, वो क्या होता है, कठोर होता है। एग्जाम्पल काफी इंपॉर्टेंट है, बैक्टीरिया, बैक्टीरिया, एक्टिनोमाइसिटीज और प्रकाश संश्लेषी साइनोबैक्टीरिया, ये सब क्या है, मोनेरा के अंतर्गत आया। इसमें क्या होता है, प्रोकैरियोटिक जीव मुख्यतः आते हैं। आगे आपका प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा इसमें ज्यादातर एक कोशिकीय यूकैरियोटस को रखा जाता है। इसमें होगा यूकैरियोटस मतलब इसमें जो कोशिका होगा उसमें न्यूक्लियस होगा यानी केंद्रक होगा, ठीक ना। ये मुख्य रूप से स्वपोषी प्रकाश संश्लेषी जीव होते हैं। प्रोटिस्टा में प्रायः फ्लैजिला और सीलिया पाया जाता है। उदाहरण के लिए अमीबा, युगलिना, डायटम, ये सब प्रोटिस्टा का उदाहरण हुआ। प्रकाश संश्लेषी भी होगा, पर प्लांट को नहीं काउंट कीजिएगा क्योंकि प्लेटिनिया अलग है, एनिमिलिया अलग है, ठीक है ना। ये प्रोटिस्टा है, प्रकाश संश्लेषी होगा, यूकैरियोटिक होगा, इसमें एक कोशिकीय यूकैरियोटिक होगा, स्वपोषी होगा। एग्जाम्पल क्या सब है, अमीबा, युगलिना और डायटम। युगलिना के बारे में आगे भी पढ़ेंगे। आगे आपको दिया गया प्लांटी। प्लांटी मतलब प्लांट, इसमें सभी रंगीन बहुकोशिकीय प्रकाश संश्लेषी पौधे आते हैं। जो भी प्रकाश संश्लेषण करता है वो आता है, जैसे कि शैवाल, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म, एग्जियोस्पर्म को रखा जाता है। एग्जियोस्पर्म मतलब पुष्पीय पौधे। आगे है कवक, फंगी। ये यूकैरियोटिक विषमपोषी है। यूकैरियोटिक मतलब जिसमें, जिसके कोशिका में केंद्रक होगा, ठीक ना। इसमें क्लोरोफिल का अभाव होता है। जैसे फंगी क्या होता है, उजला उजला। कवक कैसा होता है, उजला उजला होता है, मशरूम जैसे देखते होंगे। तो इसमें क्लोरोफिल का अभाव होता है। क्लोरोफिल के कारण ही पेड़ पौधे का रंग होता है, पता है ये सब। कवक एक कोशिकीय यीस्ट या बहुकोशिकीय मशरूम दोनों होते हैं। इसमें एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय दोनों होता है। एक कोशिकीय का उदाहरण यीस्ट है और बहुकोशिकीय का उदाहरण मशरूम दिया गया है, ठीक ना। इनकी कोशिका भित्ति सेलुलोज की ना होकर काइटिन का बना होता है। ये काफी इंपॉर्टेंट है। सेलुलोज जो कि प्लांट में होता है, इसको एक तरह से हम सेलवाल कहते हैं, ठीक है ना। तो इसमें बाहर का तो होता है परत, पर वो सेलुलोज का नहीं होता। कोशिका भित्ति जो है वो होता है पर सेलुलोज का नहीं होता, काइटिन का होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल नहीं भूलिएगा। जो फंगस होता है, फंगी होता है, उसका जो सेलवाल होता है वो किसका बना होता है, काइटिन का बना होता है। काइटिन एक प्रोटीन हुआ, ठीक ना। कुछ कवक सहजीवी के रूप में शैवाल से मिलकर लाइकेन बनाते हैं, लाइकेन। अब आगे है एनिमिलिया, एनिमल किंगडम। इस जगत में विषमपोषी यूकैरियोटिक को रखा जाता है। ये बहुकोशिकीय होते हैं और इनकी कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती है। इनमें पोषण प्राणी समभोजी होता है, यानी होलोजोइक होता है, जिसमें एग्जाम्पल जिसका हाइड्रा, केचुआ, तिलचट्टा, स्टारफिश, मछलियाँ, पक्षी, सरीसृप, स्तनधारी आदि जंतु जैसे हम लोग भी वो एनिमेलिया के अंतर्गत ही आते हैं। इसके आगे जो हमारा एक्सरसाइज है वो है सूक्ष्म जीव यानी मैक्रो ऑर्गेनिज्म्स। आगे सूक्ष्म जीव मैक्रो ऑर्गेनिज्म्स वे जीव हैं जिन्हें खुली आंखों से नहीं देखा जा सकता है। इन्हें सूक्ष्म जीवी सूक्ष्मदर्शी यानी माइक्रोस्कोप से देखा जा सकता है। कुछ प्रमुख सूक्ष्म जीवों का यहाँ पे वर्णन दिया गया है, जिसमें पहला है वायरस, विषाणु। विषाणु की खोज इवानोव्स्की ने किया था, डी आई इवानोव्स्की। ये रोगग्रस्त तंबाकू के पौधे में की, ये रोगग्रस्त तंबाकू मतलब एक तंबाकू का पौधा था जिसमें कोई डिजीज था, उसी को वो देख रहा था, तो इस विषाणु का नाम वो टोबैको मोज़ेक वायरस रखा। टोबैको मोजेक वायरस पूछा भी जाता है, मोजेक वायरस जो है वो किसमें होता है? तंबाकू में होता है, ठीक है ना, मोजेक वायरस। उसके बाद स्टेनले, जो डब्ल्यू एम स्टेनले थे, इन्होंने वायरस को रवेदार रूप में जो क्रिस्टल फॉर्म होता है इसमें प्राप्त किया। एक बार रिपीट कर लेते हैं। वैसे तो विषाणु का खोज किसने किया? इवानोव्स्की ने किया, और वो मोजेक वायरस था जो कि टोबैको में, तंबाकू में था। और जो रवेदार वायरस था यानी क्रिस्टल फॉर्म में जो वायरस था उसका खोज किया स्टेनले, डब्ल्यू एम स्टेनले ने। संरचना, वायरस जीवाणु से भी छोटा होता है। वायरस जीवाणु से छोटा होता है। ये दो प्रकार के पदार्थों से बना होता है, प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड। प्रोटीन और nucleic acid, very very important है ये सब। वायरस किसका बना होता है? प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड से। प्रोटीन के खोल को कॉप्सिड, प्रोटीन के खोल को कैप्सिड कहते हैं, जो कि न्यूक्लिक एसिड के चारों ओर होता है। कैप्सिड की छोटी छोटी इकाइयों को कैप्सोमियर कहते हैं। एक बार रिपीट कर लेते हैं। प्रोटीन के खोल को कैप्सिड कहते हैं, जो कि न्यूक्लिक न्यूक्लिक एसिड के चारों ओर होता है। कैप्सिड की छोटी छोटी इकाई को कैप्सोमियर कहते हैं, कैप्सोमियर। न्यूक्लिक एसिड या तो आरएनए या फिर डीएनए का बना होता है, और इस आधार पर निम्न प्रकार के वायरस पाए जाते हैं। डीएनए और आरएनए के आधार पर पादप वायरस, इसमें न्यूक्लिक एसिड आरएनए में होता है। पादप वायरस में न्यूक्लिक एसिड आरएनए में होता है, जबकि जंतु कोशिका में, सॉरी, जंतु वायरस में न्यूक्लिक एसिड जो होता है डीएनए में होता है। रिपीट कर लेते हैं, प्लांट वाले में, प्लांट वाले में आरएनए में और जंतु वायरस में, एनिमल वाले में किसमें होता है? डीएनए में। डंकी क्या है? एनिमल है, डंकी एनिमल है, तो इसमें क्या होगा? डीएनए में होगा, ठीक है ना। पादप वाले में क्या होगा? रोज क्या है? पादप है, ठीक है ना, तो इसमें क्या होता है? आरएनए में होता है। आगे आते हैं बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरियोफेज, जो वायरस जीवाणुओं पर आक्रमण करते हैं उन्हें बैक्टीरियोफेज कहते हैं। वो जो वायरस जीवाणु पर आक्रमण करता है उसे बैक्टीरियोफेज कहते हैं। इनमें न्यूक्लिक एसिड डीएनए में होता है, जो कि डबल स्ट्रैंडेड, जो कि डबल स्ट्रैंडेड होता है।
बैक्टीरियोफेज ऐसा होता है जो जीवाणु पर आक्रमण करता है उसे बैक्टीरियोफेज कहते हैं। इसमें न्यूक्लिक एसिड जो होता है डीएनए में होता है, जो कि डबल डबल स्टैंडर्ड होता है। आगे है विरियोन। विरियोन एक संपूर्ण विषाणुवीय कण जो संक्रमण फैलाने में सक्षम होता है उसे वेरियोन कहा जाता है। वेरियोन ऐसा विषाणु जो अपना संक्रमण फैलाएगा उसे कहा जाता है। विषाणु की प्रकृति, वायरस में निर्जीव और सजीव दोनों गुण पाए जाते हैं। ये सजीव और निर्जीव ये दोनों गुण पाया जाता है। निर्जीव के गुण के अंतर्गत वायरस स्वयं वृद्धि नहीं कर सकता, वे केवल जीवित परपोषी की कोशिका में ही अपना गुणन करने की गुणन करने में सक्षम है। मतलब जो जीवित है उसके अंदर रह के वो अपना ग्रो करेगा। इसको अविकल्पी परजीवी भी कहा जाता है, ऑब्लिगेट परजीवी। आगे वायरस को क्रिस्टल के रूप में प्राप्त किया जा सकता है। वायरस को क्रिस्टल फॉर्म में, रवा के फॉर्म में, ऊपर पढ़े थे, रेशा के फॉर्म में प्राप्त कर सकते हैं। कोशिका के बाहर वायरस में श्वसन और अन्य उपापचय क्रिया नहीं होता कोशिका के बाहर। अब है सजीव के गुण, जो अभी पढ़ रहे थे, जो वायरस होता है उसमें निर्जीव के क्या गुण थे, अब है सजीव के उसमें क्या सब गुण है। वायरस जनन कर सकते हैं, वायरस जनन कर सकता है और उनमें उत्परिवर्तन की क्षमता होती है। वे संवेदनशील होते हैं और उन पर ताप, परावैगनी किरण आदि का प्रभाव पड़ता है। विषाणु पोषी कोशिका को नष्ट कर दे सकता है, विषाणु पोषी कोशिका को नष्ट कर सकता है। विषाक्त वायरस कहा जाता है उसको, विषाक्त वायरस। आगे विरोड, विरोड्स अमेरिकी वैज्ञानिक, मतलब विरोड्स ऊपर पढ़े थे जो बैक्टीरिया को हार्म करता है, उसके बारे में और कुछ दिया गया है, बैक्टीरियोफेज पढ़े थे। आगे अमेरिकी वैज्ञानिक टी ओ टी ओ डाइनर ने सर्वप्रथम विरोइड्स की खोज की थी। ये गोलाकार एक स्ट्रेडेड आरएनए से बना होता है जिसमें प्रोटीन का खोल नहीं होता है। ये विषाणु से भी सूक्ष्म होता है। इसे रोग क्या सब होता है? एस्ट्रिस एक्जिकारेटिस रोग, नारियल के पेड़ का कंडाग रोग, ये सब होता है इसी से। नारियल में एक कौन सा रोग हुआ? कंडाग रोग। याद रखिएगा, कंडाग रोग का संबंध किससे है? नारियल से। आगे प्रियॉन। प्रियॉन केवल प्रोटीन से बने होते हैं और इनमें न्यूक्लिक एसिड नहीं पाया जाता। इसकी खोज और नामकरण जो है वो प्रूसिनर ने किया था, स्टेनले प्रूसिर। उसे रोग क्या सब है? क्रोयोट सल्फेट, क्रोयोसल्फेट जैकब यानी सी जे डी रोग। यह मनुष्य के तंत्रिका तंत्र का रोग है जिसमें यादाश्त की कमी या पागलपन एवं पेशी अनियंत्रण, लॉस ऑफ मसल्स कंट्रोल हो जाता है और अंततः रोगी की मृत्यु हो जाती है। एक, यह एक वंशानुगत रोग है, लेकिन शल्य क्रिया यानी सर्जरी द्वारा एक मानव से दूसरे में यह प्रसारित होता है।
आगे आपका मैड गाय बीमारी, मैड कॉ डिजीज या उसको बेवेन स्पोग्रेफर्म इंसाइक्लोपैथी बीएसई कहा जाता है। यह फ्रियॉन के कारण होता है, फ्रियॉन के कारण। स्क्रैपी, स्क्रैपी रोग बकरियों और वेरों की मस्तिष्क कोशिकाओं का अपह्रास होता है इससे। आगे है जीवाणु, बैक्टीरिया। जीवाणु को सर्वप्रथम एंटनी वॉन लीवेनहुक यानी लीवेनहुक ने इसका खोज 1675 में देखा था। उसे जंतुक नाम दिया था, पहले ये नाम कहते हैं जंतुक दिया। बैक्टीरिया शब्द का प्रयोग एहरेनवर्ग, एहरेनवर्ग ने किया था, काफी इंपॉर्टेंट है ये। खोज किसने किया था? लीवेनहुक ने। बैक्टीरिया शब्द जो दिया वो किसने दिया था? एहरेनवर्ग ने दिया था। लुई पास्चर और कोच ने यह बताया कि जीवाणु से रोग फैलता है। कौन? लुई पास्चर और कोच ने, एडवर्ड कोच नाम था उनका। यहाँ पे इमेज दिया गया है जो बैक्टीरिया होता है उसका। एक प्रोकैरियोटिक, सॉरी माफ कीजिएगा, मतलब बैक्टीरिया ही है पर एक प्रोकैरियोटिक जो है, मतलब जो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक पढ़े हुए थे ना, जिसमें केंद्रक नहीं है उस टाइप का है। तो थोड़ा बहुत इसमें देख लेते हैं क्या सब होता है इसमें। तो ये जो ऊपर का वो फ्लैंगियम है वो ऊपर वाला, बाहर से जो परत होता है सेलवाल होता है, इसमें जो आपको प्लांट कोशिका जो होता है प्लांट वाला, उसमें भी मिलेगा आपको सेलवाल। ये अंदर में जो बिंदी बिंदी ये वाला है, ये इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहा गया। Dot dot ribosome, food reserve, ये ढेर सारा बिंदी, फूड रिजर्व, न्यूक्लियोइड है, न्यूक्लियोइड ये वाला पार्ट, डीएनए, उसका साइटोप्लाज्म, मेसोसोम, फोटोसिंथेटिक मेम्ब्रेन भी होता है इसमें, oxidative enzymes bond to plasma membrane, मतलब ये सब जो है वो प्रोकैरियोटिक बैक्टीरिया में होता है। जीवाणुओं के अध्ययन, अध्ययन को जीवाणु विज्ञान या बैक्टीरियोलॉजी कहते हैं। लिवेनहुक को जीवाणु विज्ञान का जनक कहा जाता है। लिवेनहुक को, लिवेनहॉक को जीवाणु विज्ञान का जनक कहा जाता है। जीवाणु के प्रमुख लक्षण, यह प्रोकैरियोटिक कोशिका होता है, ऊपर ही पढ़े थे, जो मोनेरा प्रोटिस्टा पढ़ रहे थे तो मोनेरा में आया था जो, जैसे कोशिका, तो सॉरी कोशिका नहीं, जो बैक्टीरिया है वो तो प्रोकैरियोटिक होता है ये। इसमें पेप्टिडोग्लाइकन, पेप्टिडोग्लाइकन का बना दृढ़ कोशिका भित्ति पाया जाता है जो कि श्लेष्मक से घिरी होती है। इनमें सेवेंटी एस राइबोसोम स्वतंत्र रूप में पाया जाता है। जिन जीवाणुओं में क्लोरोफिल पाया जाता है वे प्रकाश, प्रकाश संश्लेषी या परपोषित होते हैं। जिन कोशिकाओं में क्लोरोफिल पाया जाता है वो प्रकाश संश्लेषी होते हैं और वो परपोषी होते हैं। आगे जीवाणु के रूप, जीवाणु के रूप, जीवाणु के अनेक रूप हो सकते हैं। पहला दिया गया गोल कोकोई, इनके भी अनेक प्रकार होते हैं। पहला एग्जाम्पल है इसमें मैक्रोकोकस, ये बिगल जीवाणु है, मैक्रोकोकस। आगे डिप्लोकोकस जोड़े के रूप में डिप्लोकोकस, स्ट्रेटोकोकस जंजीर के रूप में स्ट्रेप्टोकोकस। आगे स्टेफाइ स्टेफाइलोकोकस, स्टेफाइलोकोकस समूह के रूप में, ग्रुप के रूप में। सारसीना, सारसीना घनाकृति, घनाकृति समूह में पाए जाने वाले होते हैं सारसीना। वेसिलस, ये दंडाकार होता है वेसिलस, जैसे लैक्टोबैसिलस हुआ, ये सब वही है वेसिलस। स्पाइरिला सर्पिकल, वाइप्रो, वाइप्रो होता है कॉमा, इस टाइप का कॉमा। जीवाणुओं का आर्थिक महत्व, जीवाणु प्रत्येक जीव के लिए लाभदायक और हानिकारक दोनों ही होता है। कुछ लाभदायक फैक्ट दिया गया है, जैसे कि नाइट्रोजन निर्धारण के लिए, नाइट्रोजन निर्धारक जीवाणु नाइट्रोजन को स्थिर रूप में बनाए रखते हैं, जैसे भूमि में एजोटोवेक्टस, एजो, एजोटोवेक्टर और क्लोस्ट्रीडियम तथा ल्यूमिनोसी कुल के पौधे में राइजोबियम। रिपीट करते हैं, नाइट्रोजन निर्धारक जीवाणु नाइट्रोजन को स्थिर रूप से बनाए रखते हैं, जैसे भूमि में एजोटोवेक्टर और क्लोस्ट्रीडियम तथा ल्यूमिनोसी कुल के पौधे में राइजोबियम। ये सब नाइट्रोजनीकरण पौधा हुआ। मानव के पाचन तंत्र में पाए जाने वाले जीवाणु ई कोलाई, ई कोलाई पाचन क्रिया में सहायक होता है। डेयरी उद्योग में लैक्टोबैसिलस केसियाई दूध की शर्करा लैक्टोज को किण्वन द्वारा लैक्टिक एसिड में बदल देता है और जिससे दूध खट्टा हो जाता है, दही बन जाता है। और जो रसगुल्ला सब बनता है ना, दूध को खट्टा करके ही बनता है, उसको फाड़ा जाता है, तो वो लैक्टोबैसिलस केसियाई के द्वारा ही होता है। अन्य उद्योगों में माइक्रोकोकस तंबाकू के पत्रों में तथा वेसिलस मेगाथीरियम चाय पत्रों में सुगंध पैदा करता है। इनका प्रयोग चमड़े के शोधन, चमड़े के शोधन एवं जूट के रेशे को अलग करने में भी होता है। आगे औषधि के निर्माण में जीवाणु द्वारा कई प्रकार के औषधि का निर्माण होता है, जैसे कि इस तरफ जीवाणु है और प्रतिजैविक जो एंटीबायोटिक बनता है वो दिया गया है। तो एस्ट्रेटोमाइसिन, एस्ट्रो, एस्ट्रेटोमाइसिस ग्रीसियस, ये एस्ट्रेटोमाइसिन बनता है। एस्ट्रेटोमाइसिस फ्रोडी, इसे नियोमाइसिन बनता है, लास्ट में सब सीन टीन लगा होगा। एस्ट्रेटोमाइसिन वेनेजुएली, इससे बनता है क्लोरोमाइसो, क्लोरोमाइसेटिन। स्ट्रेप्टोमाइसिन ऑरियो, ऑरियोफेरिक्सन्स, ये ऑरियोमाइसिन बनता है। आगे स्ट्रेप्टोमाइसिन रेमेसस, ये टेरामाइसिन। तो ये जो था लाभकारक फैक्ट। अब है हानिकारक क्रिया, रोग उत्पन्न करना। जीवाणुओं द्वारा मनुष्य, पादप और जानवर में कई रोग उत्पन्न होते हैं। खाद्य पदार्थों को नष्ट करना, स्ट्रेप्टोकोकस स्टेफलाइकोकस आदि से स्रावित विषैले पदार्थ खाद्य पदार्थ को विषाक्त बना देता है। जीवाणु मिट्टी का विनाइट्रोजनीकरण करता है, जैसे नाइट्रोजन भी करता है, उर्वरक भी बढ़ाता है और कम भी करता है। स्पायरोकीट साइटोफाज कपास के रेशे को नष्ट कर देता है। अब आगे हमारा चौथा एक्सरसाइज है कवक एवं पादप जगत, कवक एवं फंगी एंड प्लांट किंगडम। आगे है कवक, फंगी। कवक के अध्ययन को माइकोलॉजी कहा जाता है। माइकोलॉजी मतलब आप मायके गए और वहां पे आपको कवक वाला पौरोटी खिला दिया, माइकोलॉजी। आगे है कवक विषमपोषी यानी मृतोपजीवी, परजीवी या सहजीवी यूकैरियोटिक जीव होता है, यूकैरियोटिक होता है, प्रोकैरियोटिक नहीं यूकैरियोटिक, मतलब इसमें सेल में कोशिका होगा। इसमें प्रकाश संश्लेषण नहीं होता, कवक में प्रकाश संश्लेषण नहीं होता क्योंकि उसमें क्लोरोफिल यानी हरित लवक एवं वर्णक नहीं पाया जाता है। पोषण अवशोषण द्वारा होता है, पोषण जो है अवशोषण के द्वारा होता है। कवक की कोशिका भित्ति काइटिन नामक जटिल शर्करा से बनी होती है। कोशिका भित्ति जो पादप होता है उसमें सेलुलोज का बना होता है, जबकि कवक में काइटिन का बना होता है, काइटिन। इसमें संचित भोजन ग्लाइकोजन एवं तेल के रूप में होता है। आगे इसका आर्थिक महत्व, पेनिसिलिन जो कि एंटीबायोटिक है, प्रतिजैविक है, तो पेनिसिलिन नामक प्रतिजैविक पेनिसिलियम नोटेटम से प्राप्त होता है, यानी कवक से प्राप्त होता है एंटीबायोटिक, ठीक है ना। आगे है एस्पिरजेलस नामक कवक पनीर बनाने में काम आता है, एस्परजिलस। आगे पर एर्गोटा, एर्गोटा क्लेविसेपस, क्लेविसेपस परपैरिया से प्राप्त होता है। न्यूरो, न्यूरोस्पोरा, न्यूरोस्पोरा का उपयोग जीव रसायन तथा जेनेटिक कार्यों के शोध के लिए किया जाता है, न्यूरोस्पोरा का प्रयोग। क्लेवी, क्लेविसेप्स, क्लेविसेप्स से ही लाइजेरिक एसिड डाइड इथेनॉलामाइड प्राप्त होता है, जो कि, जो कि विभ्रमकी पदार्थ होता है। कवक से मनुष्य और पौधे में रोग भी उत्पन्न होता है। अब है पादप, प्लांटी। पादप जगत में बहुकोशिकीय प्रकाश संश्लेषी पौधे सम्मिलित होते हैं। पादप को दो टाइप में बांटा गया है, एक तो है पादप शरीर बिना विभेद के और दूसरा है विभेद पादप शरीर, तो शरीर के थ्रू और एक होता है वैसे ही। तो जो बिना विभेद के होता है उसमें आ गया थेलोफाइट, थेलोफाइट। और जो विभेदित पादप है बिना संवहनीय उत्तक के, और मतलब जो विभेद पादप शरीर है वो भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक है बिना संवहनी उत्तक के और दूसरा है संवहनी उत्तक सहित। तो ब्रायोफाइट जो है वो उदाहरण है बिना संवहनी उत्तक के, और जो संवहनी उत्तक है उसमें भी दो पार्ट डिवाइड किया गया है, एक है बीज रहित जिसमें बीज रहता है और दूसरा है बीज रहित और दूसरा है बीज उत्पादित करने वाले।
सॉरी, बीज रहित का मतलब हुआ बीज इसमें नहीं रहता है, ठीक ना। बीज रहित मतलब बीज नहीं रहता है, और यह है बीज उत्पादित करने वाले जिसमें बीज होता है। तो बीज रहित वाला हो गया टेरिडोफाइट, टेरिडोफाइट, और जिसमें बीज होता है यानी फेनरोगैम, फेनरोगैम इसका दो पार्ट है, नग्नबीजी और फलों में बंद बीज वाले। नग्न विधि को जिम, जिम्नोस्पर्म कहा जाता है और जो फलों में बंद होता है उसको एंजियोस्पर्म कहा जाता है। एंजियोस्पर्म का भी दो टाइप हो गया, दो बीज पत्र वाले बीज और एक पत्र बीज वाले पत्र। एक बीज वाले में एक बीज होगा और दो बीज वाले में दो बीज होगा। जैसे सेब समय क्या होता है, बहु होता है, ठीक है ना, गेहूं वाले में एक होता है, तो ऐसे ही ये डिफाइन किया गया है। आगे थैलिडोफाइटा, थैलिडोफाइटा, थैलिडोफाइटा का शरीर थैलस कहलाता है, थैलस, क्योंकि पादप शरीर वास्तविक मूल स्तंभ तथा पत्ती में विभेदित नहीं होता है। अधिकांश पौधे जलीय होते हैं, किंतु स्थलीय पौधे नम जगहों पर पाए जाते हैं। स्थलीय पौधे नम जगहों पर पाए जाते हैं। इसी वर्ग में शैवाल भी आता है। ये लाइकेन, लिसन काफी इंपॉर्टेंट है। लाइकेन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम ग्रीक दार्शनिक थियोफ्रेस्टस ने किया था। थियोफ्रेस्टस। लाइकेन सहजीवी जीव है जिसमें शैवाल और कवक अंतः संबंध बनाता है, क्योंकि संयुक्त रूप से इसे कहते हैं। उदाहरण के लिए लिकेनोरा, रेमेलाइना, रेमेलाइना क्लोडेनिया, ये सब क्या है, लेकाइन, लाइकेन का उदाहरण है। आगे शैवाल, एल्गी। शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहते हैं। फाइकोलॉजी, शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी, शैवाल में आप फिसल जाइएगा इसलिए फाइकोलॉजी। ये नम भूमि और लवणीय और लवणीय जल, वृक्षों की छाल और चट्टानों पर पाया, जिसे हम कदरी कहते हैं ना, चापाकल पे या पानी गिरते हुए पे देखते होंगे, ब्राउन या फिर ब्लू कलर, नीला कलर का हो जाता है, तो वही होता है एल्गी आपका। शैवाल एक कोशिकीय क्लाइमेडो, क्लाइमेडोमोनास और बहुकोशिकीय एल्वा होता है। कुछ शैवाल कॉलोनी बनाते हैं जैसे कि बॉलवॉक्स, बॉलवॉक्स और कुछ तंतुमय होते हैं जैसे कि यूलोथ्रिक्स, यूलोथ्रिक्स, जिसमें क्लोरोफिल पाया जाता है। शैवाल में क्लोरोफिल होता है। आर्थिक इसका महत्व क्या है? समुद्री घास जो सी वीड्स होता है, भूरे शैवाल जैसे लेमिनेरिया सरगोसम का प्रयोग भोजन के रूप में किया जाता है। भूरे शैवाल की कोशिका भित्ति से प्राप्त एल्जीन का प्रयोग रबर उद्योग में होता है, रबर उद्योग में। लेमिनेरिया, लेमिनेरिया से आयोडीन प्राप्त होता है। अगर अगर नाम ये अगर अगर लाल शैवाल जिसे ग्रेसिलेरिया, ग्रेसिलेरिया जेलिडियम से निकाला जाता है, इसका प्रयोग बेकरी, मिठाई, दंतमंजन निर्माण एवं कृत्रिम वृद्धि माध्यम में होता है। आगे है क्लोरेला। क्लोरेला का प्रयोग भोजन के रूप में किया जाता है। सिंडेस्मस, सिंडेस्मस का प्रयोग सिंगल सेल प्रोटीन के रूप में किया जाता है क्लोरेला का। आगे क्लोरेला का उपयोग अंतरिक्ष अनुसंधान में भी किया जाता है। ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए पूछा जाता है क्लोरेला, क्लोरेला।
हालांकि दे देगा सीधा शैवाल ही होता है इसका आंसर, पर अगर और डिप करें तो क्लोरेला याद रखिएगा। आगे है ब्रायोफाइटा। ब्रायोफाइटा इस वर्ग के पौधे को पादप वर्ग के उभयचर जो एम्फीबियन होते हैं, क्योंकि पौधे जमीन पर पाए जाते हैं और निषेचन के लिए पानी आवश्यक होता है। निषेचन मतलब खाना वाना बनाने के लिए पानी उसको चाहिए। इसमें पादप शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक जल तथा अन्य वस्तुओं का संवहन के लिए विशिष्ट उत्तक जैसे कि जाइलम और फ्लोएम नहीं पाए जाते हैं। ब्रायोफाइटा में जाइलम और फ्लोएम नहीं पाया जाता है। ब्रायोफाइटा का पौधा तना और पत्ते जैसी संरचना में बटा होता है, जिसमें असली जड़ों के स्थान पर मूलांग जो रिजॉइड्स होता है, जो मतलब मुसला जड़ झकरा जड़ पड़े थे ना वही, तो जड़ों के स्थान पर क्या होता है, मूलांग होता है। उदाहरण के लिए मॉस, फ्यूनेरिया, मार्केसिया, लिवरवर्ट, हॉर्नवर्ट, स्फेगमन आदि। इसका आर्थिक महत्व क्या है? तो पहला दिया है स्मेग्नम, पीट मॉस में जल अवशोषण एवं उसके संग्रह करने की क्षमता के कारण इसका प्रयोग नर्सरी में पैकिंग मटेरियल के रूप में किया जाता है। मॉस पादप अनुक्रम जो इकोलॉजिकल सक्सेशन होता है, इसके, इसमें वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसका प्रयोग ईंधन के रूप में भी किया जाता है। आगे टेरिडोफाइट्स। टेरिडोफाइट्स टेरिडोफाइट वर्ग के पौधे का शरीर जड़, तना और पत्ती में बटा होता है। इसमें संवहन उत्तक जाइलम और फ्लोएम पाया जाता है। जाइलम जल का संवहन करता है, जो कि फ्लोएम फूड का करता है, ठीक है ना। इस वर्ग के सभी पौधे में भ्रूण होता है तथा पीढ़ियां का एकांतरण भी होता है। इसमें जाइलम की वाहिकाइयों और फ्लोएम के सह कोशिकाओं का अभाव होता है। जाइलम का जो वेसल्स होता है उसमें कमी होता है और फ्लोएम का सह कोशिका का अभाव होता है। उदाहरण इसका दिया है फर्न, मुगदर मॉस, असुवार, हॉस्टेल्स आदि। जिम्नोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म दो ग्रीक शब्द जिमोस और स्पर्म से बना हुआ है। जिमोस का अर्थ होता है नग्न और स्पर्म का अर्थ होता है बीज। तो नाम से क्लियर इसे क्या कहा जाता है? नग्न बीजी पौधा कहा जाता है। ये पौधे बहुवर्षी, सदाबहार तथा कष्टीय पौधे होते हैं। इनका सामान्य पौधा वीजा, बीजाणुद्विभदी यानी सोरोफैथिक अवस्था में होता है। उदाहरण के लिए साइकस और पाइनस। साइकस और पाइनस। आर्थिक महत्व। साइकस के स्टार्च से साबूदाना निकाला जाता है। साइकस के स्टार्च से ही साबूदाना निकाला जाता है। पाइनस यानी चीर से तारपीन, रेजिन एवं बहुमूल्य लकड़ी प्राप्त की जाती है चीर से, पाइनस से। पाइनस जिरार्डियाना के बीज से चिलगोजा प्राप्त होता है। चिलगोजा, अच्छा चिलगोजा का प्रयोग किसमें करते हैं कमेंट बॉक्स में लिखिए। कोई डिजीज के लिए करते हैं चिलगोजा, ये चीर के छाल से, बीज से ही निकलता है। आगे क्रिप्टोगेम।
थेलो, थेलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एवं टेरिडोफाइटा में नग्न भ्रूण पाए जाते हैं जो बीजाणु कहलाते हैं। इन तीनों समूह के पौधे में जननांग अप्रत्यक्ष होते हैं और ये बीज उत्पन्न करने में अक्षम होते हैं, अतः इन्हें क्रिप्टोगेम कहा जाता है। क्रिप्टोगेम। फेनरोगेम जिन पौधे में जनन ऊतक पूरी तरह से विकसित एवं विभेदित होते हैं और जो नग्न प्रक्रिया के बाद बीज उत्पन्न करते हैं उन्हें फेनरोगेम कहते हैं, जैसे कि जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म। आगे एंजियोस्पर्म, यह दो ग्रीक शब्द एंजियो अर्थात ढका हुआ और स्पर्मा अर्थात बीज से मिलकर बना है, अर्थात इन पौधे के बीज फलों के अंदर ढके होते हैं। बीजों का विकास अंडाशय के अंदर होता है। बीजों का विकास अंडाशय के अंदर होता है जो बाद में फल के रूप में विकसित होते हैं। इन्हें पुष्पी पादप भी कहते हैं। इन्हें पुष्पी पादप भी कहते हैं। इनमें भोजन बीजपत्रों में संचित होता है अथवा भ्रूणपोष में भी संचित होता है। इसमें भोजन बीजपत्र और भ्रूणपोष दोनों जगह संचित होता है। बीजपत्र कोटेलियडस के अर्थात के आधार पर एंजियोस्पर्म वर्ग को दो भाग में बांटा गया है। एक तो है एक बीजपत्र वाले पौधे यानी एक बीजपत्री, और दूसरा है दो बीजपत्र यानी डिकॉइड्स, और पहला है मोनोकॉइड्स। तो पहला यहाँ पे माइकोराइजा दिया गया, माइकोराइजा। पाइनस के जड़ों में कवक सहजीवी की तरह रहता है जिसे माइकोराइजा कहा जाता है। पायरस यानी चीर के जड़ों में कवक सहजीवी की तौर पर होता है, इसे क्या कहते हैं? माइकोराइजा कहते हैं। द्विबीजपत्री एंजियोस्पर्म, यहाँ पे कुल यानी फैमिली दिया गया और उदाहरण है इसका। ये सब द्विबीजपत्रीय है, जिसमें कुर्सी फेरी, कुर्सी फेरी में सरसों, राई, मूली, सलजम, फूलगोभी, बंदगोभी। मालवेसी में भिंडी, कपास, पटसन, गुड़हल, पटुआ, हेलीहॉक। फावेसी शीशम, मूंगफली, सोयाबीन, मटर, चना, अरहर, मेथी, इंडियन टेलीग्राफ प्लांट। आगे सोलेनेसी, सोलेनेसी जिसमें कि वैगन, आलू, तंबाकू, टमाटर, मिर्च, रात की रानी, पिटुनिया, असंगंध, एट्रोपा, हेनवेन। आगे एस्टेरेसी, एस्टेरेसी को कंपोजिटी कहा गया। सूरजमुखी, गेंदा, कुसुम, गुलदौड़ी, डहलिया, कैलेंडुआ, आर्टिनोच। रोजेसी में नाशपाती से बादाम, कुकुरबेटेसी खरबूजा, तरबूजा, लौकी, जीरा, ककड़ी, परवल, करेला। एक बीजपत्री एंजियोस्पर्म है जिसमें कि फैमिली उदाहरण दिया गया है। लिलिएसी प्याज, लहसुन, कोलचिकम, धृतकुमारी, ललियम, ड्रेसिना। ग्रेमिनी पामी, पामी का अलग है, खजूर, नारियल, सुपारी। और ग्रेमिसी का गेहूं, मक्का, धान, जौ, दूब, इक और बांस। अब आगे जो हमारा एक्सरसाइज है काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ शुरू होता है एनिमल किंगडम। एनिमल किंगडम, तो चलिए शुरू करते हैं इसको भी।
इसमें है जंतुओं का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल। एनिमेलिया दो टाइप पहले डिवाइड किया गया, प्रोटोजोआ और मेटाजोआ। प्रोटोजोआ और मेटाजोआ। प्रोटोजोआ में एक कोशिकीय अमीबा है, एक कोशिकीय अमीबा। मेटाजोआ में बहुकोशिकीय है, बहुकोशिकीय। मेटाजोआ को दो पार्ट में डिवाइड किया गया, पेराजोआ और यूमेटाजोआ। पेराजोआ और यूमेटाजोआ। पेराजोआ देह उत्तक व अंग संगठित नहीं होते, जैसे कि एग्जाम्पल में स्पंज दिया गया है। यूमेटाजोआ कोशिकाएं संगठित होकर उत्तक और अंग बनाती है, जैसे कि हम लोग हैं, ये इसमें आ गया। एनिमेलिया के विशेषता के आधार पर इसे निम्न वर्गीकरण किया गया है। पहला इसमें है संघ प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ संघ। प्रोटोजोआ शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग गोल्डफस ने किया था। गोल्डफस। यह सूक्ष्म जीव एक कोशिकीय होते हैं और अकेले अथवा निवाहवासी यानी कॉलोनी में रहते हैं। ये लवणीय जल अथवा लवणीय जल में पाए जाते हैं। ये स्वतंत्र जीव या परजीवी दोनों प्रकार के होते हैं। प्रचलन अंग कूटपाद, पक्षाभ या कसाव होता है इसमें। उत्सर्जन एवं श्वसन क्रिया विसरण डिफ्यूजन द्वारा होता है। प्रोटोजोआ में जनन क्रिया लैंगिक व अलैंगिक दोनों प्रकार का हो सकता है। ये सारा था प्रोटोजोआ का, एक कोशिकीय वाले का। इसमें उदाहरण है amoeba, Entamoeba, paramecium, Trypanosoma, Trypanosoma, Euglena, Plasmodium. Euglena बहुत अधिक पूछा जाता है। आगे अब दूसरा है पेरीफेरा संघ। पेरीफेरा, पेरीफेरा शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम रॉबर्ट ग्रांट ने किया था। नाम नहीं भूलिएगा, रॉबर्ट ग्रांट, रॉबर्ट ग्रांट। ये बहुकोशिकीय जलीय जंतु होता है जो लवणीय जल यानी समुद्र में पाया जाता है, लेकिन स्पांजियलाइडी मीठे जल में भी पाया जाता है। इसके शरीर में उत्तक नहीं होता, इसके शरीर में उत्तक नहीं होता। इसमें या इसके शरीर पर अनेक छिद्र यानी ओस्टिया होता है। शरीर के अंदर एक गुहा जैसे स्पंज गुहा होता है पाया जाता है। इसमें कैनाल सिस्टम पाया जाता है जो कि संघ के जीवों में उपस्थित होता है। इनका कंकाल कैल्शियम कार्बोनेट, सिलिका या स्पंजिक फाइबर का होता है, स्पंजिन फाइबर। उदाहरण के लिए इसमें साइकन, स्पंजिला यानी मीठे पानी का स्पंज, ल्यूकोसोनेलिया, यूस्पंजिया यानी बाथ स्पंज। तीसरा है संघ, संघ सिलेंट्रेटा। संघ सिलेंट्रेटा यह पहले बहुकोशिकीय अड़ीय समी, समिमिति वाले द्विकोणिकी प्राणी होते हैं जिनमें उत्तक और एक पाचन गुहा होता है। इसमें उत्तक और एक पाचन गुहा होता है सिलेंट्रेटा में। इसमें मुख, इनके मुख्य के चारों ओर स्पर्शथक पाए जाते हैं यानी टेंटेकल्स होता है जिसमें दंत कोशिकाएं होती है जो रक्षा करने, भोजन पकड़ने में काम आता है। श्वसन तंत्र, परिसंचरण तंत्र एवं उत्सर्जन तंत्र का इसमें अभाव होता है। उदाहरण के लिए हाइड्रा, ओविलिया, ओरिजिला यानी जेलीफिश, मेट्रीडियम, समुद्री एनिमोन, फाइसोलिया, पुर्तगाली युद्धपोत।
चौथा है संघ संघ प्लेटी संघ प्लेटीहेल्मिन्थीस। ये जंतु त्रिस्तरीय होते हैं, लेकिन इनमें शरीर गुहा का अभाव होता है, बॉडी कैविटी का अभाव होता है। ये पृष्ठ अधोदिशा में चपटे होते हैं, इसीलिए इन्हें चपटे कृमि कहा जाता है। इनका पाचन तंत्र अपूर्ण होता है और रक्त परिसंचरण तंत्र, श्वसन तंत्र एवं कंकाल तंत्र का अभाव होता है। इसमें पाचन तंत्र अपूर्ण होता है और रक्त परिसंचरण तंत्र, श्वसन तंत्र और कंकाल तंत्र का अभाव होता है। उत्सर्जन फ्लेम कोशिकाओं द्वारा होता है, उत्सर्जन फ्लेम कोशिकाओं द्वारा होता है। ये उभयलिंगी होते हैं जिनमें आंतरिक निषेचन पाया जाता है। ये उभयलिंगी होते हैं जिनमें आंतरिक निषेचन पाया जाता है। उदाहरण के लिए प्लेनेरिया, टीनिया सोलियम पोर्क फीताकृमि, फेसियोला लिवर फ्लूक, सिस्टोजोमा रक्त फ्लूक। आगे पांचवा दिया है संघ संघ एस्टे एस्टेक्लिथमीज। ये लंबे बेलनाकार अखंडित कृमि है जिसके दोनों सिरे नोकीले है, नोकीले होते हैं। संघ संघ एस्केलेमिथीज का। इसमें कृत्रिम देह गुहा होता है, लेकिन शरीर जो है वो त्रिस्तरीय होता है। शरीर पर कड़ा उपचर्म यानी सुटिकल होता है। आहार नाल पूर्ण होता है, किंतु श्वसन तंत्र एवं रक्त परिवहन तंत्र नहीं पाया जाता है। उत्सर्जन प्रोटोनेफ्रिडिया द्वारा होता है। अब उदाहरण यहाँ पे दिया गया है, एस्केरिस यानी गोलकृमि, वुचेरिया यानी फाइलेरिया कृमि और एंकाइलोस्टोमा यानी हुक कृमि। आगे है एनेलिडा। ये बहुकोशिकीय त्रिस्तरीय द्विपार्श्विक असीमित और सिलोलोम सिलोम मुक्त जीव होते हैं, सिलोम युक्त जीव होते हैं। रिपीट करते हैं, एनेलिडा ये बहुकोशिकीय त्रिस्तरीय द्विपार्श्विक सममित और सिलोम युक्त जीव होते हैं। इसके शरीर में अनेक खंड यानी सेगमेंट होते हैं। इनके प्रचलन अंग सेटी एवं पैरापोडिया होता है। हीमोग्लोबिन रक्त प्लाज्मा में घुला होता है, न कि लाल रक्त कणिकाओं में यानी आरबीसी में नहीं होता। श्वसन क्रिया त्वचा द्वारा और कुछ जंतुओं में गिल्स के द्वारा होता है। इसमें बंद रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। उत्सर्जन वृक्क द्वारा होता है। कुछ जीवों में ट्रोकोफोर लार्वा पाया जाता है। ट्रोकोफोर लार्वा पाया जाता है। उदाहरण के लिए नेरिस, हिरुडिनेरिया, केचुआ इसका उदाहरण हुआ। हिरुडिनेरिच यानी जोंक में हिरुडिन नामक रसायन पाया जाता है जो रक्त को जमने नहीं देता है। जैसे हम लोगों में रक्त जम जाता है, इसमें नहीं जमता। केचुआ को प्राकृतिक किसान कहा जाता है। केचुआ को प्राकृतिक किसान कहा जाता है। आगे है संघ एंथ्रोपोडा, ऑर्थोपोडा की जगह आर्थ्रोपोडा। इसका शरीर द्विपार्श्विक द्विपार्श्विक सममित एवं त्रिस्तरीय होता है। शरीर तीन खंड में, सिर, वक्ष और जैसे चींटी सबका होता है ना, तीन पार्ट में डिवाइड होता है। बाहरी कंकाल उपचर्म यानी कुटिकली का बना होता है। इसके खंडों को प्रायः संगठित उपांगों के जड़ों में लगे होते, जोड़ों में लगे होते हैं, इसलिए उन्हें अर्थोपोडा कहा जाता है। इसकी देह गुहा को हीमोसील कहते हैं, हीमोसील, क्योंकि यह रक्त से भरा होता है। इसमें खुला रुधिर परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। उत्सर्जन क्रिया हरित ग्रंथ, हरती ग्रंथियों, मैलपीगियन ग्रंथियों द्वारा होता है। श्वसन क्रिया क्लोम, बुक लंग्स, ट्रोकिया शरीर के सतह द्वारा होता है। उदाहरण के लिए टिड्डा, मधुमक्खी, झींगा, बिच्छू, मकड़ी, मक्खी, केकड़ा, तिलचट्टा, तितली आदि। मक्खी, कॉकरोच, मच्छर, तितली आदि मधुमक्खी की तीन जोड़े पैर होती है, तीन जोड़े पैर पाए जाते हैं। मकड़ी और बिच्छू में चार जोड़े पैर पाए जाते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है ये। मकड़ी और बिच्छू में चार जोड़े पाँव यानी आठ पाँव होता है। लेप्सीमा जो रजत मीन यानी सिल्वर फिश कहलाता है, लेप्सीमा। मधुमक्खी और दीमक सामाजिक कीट है जो कि कॉलोनिया में रहते हैं, कॉलोनी बना के रहता है। आगे संघ मोलास्का, ये खंडहीन कोमल शरीर वाले जंतु हैं जिसके शरीर एक पतली झिल्ली मेंटल द्वारा ढका होता है, जिसके ऊपर एक कठोर कवच होता है, जिसके शरीर के तीन भाग होते हैं, सिर, पैर और अतरांग पिंडक। आहार नाल इसमें पूर्ण होता है। श्वसन क्रिया क्लोम और फुसफुस ग्रंथि जो होता है उसके द्वारा होता है। रक्त हरा, लाल, नीला रंगहीन हो सकता है, होता है। इसमें उत्सर्जी अंग वृक्क और कीवर ऑर्गन के द्वारा होता है, कीवर ऑर्गन के द्वारा। कुछ जंतुओं में लार्वा जैसे कि ट्रोकोफोर और ग्लूकिडियम पाया जाता है, ट्रोकोफोर और ग्लूकिडियम। उदाहरण के लिए इसका ऑक्टोपस, डेविल फिश कहा जाता है उसको, सीपिया कटल फिश, पाइला एप्पल स्नेल, एप्लिसिया समुद्री खरगोश, डेंटालियम हाथी का दांत, डोरिस समुद्री नींबू आदि है। नियोफिलिना, एनेलिडा और मोलास्का के बीच, जो नियोपिलिना है एनेलिडा और मोलास्का के बीच की कड़ी है। आगे नौमा दिया गया है एकाइनोडर्मेटा। एकाइनोडर्मेटा इस संघ के सभी सदस्य बिना अपवाद के समुद्र में पाए जाते हैं। इसमें शरीर में वास्तविक देह गुहा पाई जाती है। देह गुहा से जलवाहक तंत्र का निर्माण होता है जो इस संघ की विशेषता है। उत्सर्जन अंग इसमें नहीं पाया जाता। उत्सर्जन अंग नालपात यानी ट्यूब फीट का प्रयोग प्रचलन एवं भोजन ग्रहण करने के लिए होता है। इसमें पुनरुत्पादन पाया जाता है, रीजनरेशन पाया जाता है। उदाहरण के लिए समुद्री आर्चिन, सितारा मीन यानी स्टारफिश, समुद्री खीरा, ब्रिटल स्टार, समुद्री अर्चिन। देखिए इसमें क्या कीजिएगा, जैसे कि जो जिस ग्रुप का है उसका जो एग्जाम्पल है ना, उदाहरण, वो अपने नोट में लिखिएगा और उसको याद कीजिएगा, क्योंकि ये याद करना मैं रीड कर रहा हूँ उससे थोड़ा मुश्किल होता है। आप उसको याद कीजिएगा क्योंकि इससे प्रश्न आते हैं, बच्चे गलती कर लेते हैं, ठीक ना, तो इसको याद कर लीजिएगा। आगे समुद्री आर्चिन, सी अर्चिन में अरस्तु लालटेन एरिस्टोटल लैंट्रिन पाया जाता है, जिसका कार्य भोजन चबाना होता है। ऑटिनडॉन को सी लिली कहते हैं।
आगे दसवां है संघ कार्टेटा, कॉर्टेटा। इस संघ में जंतुओं की तीन विशिष्ट लक्षण है जो जीवन की अवस्था के लिए आवश्यक है। इसमें ए दिया गया पहला नोटोकार्ड, पृष्ठीय नालाकार और एकल केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, क्लोरम क्लोमरंध्र और ग्रसनी में छिद्र विद्यमान होता है। संघ कार्टेटा का वर्गीकरण पहला दिया गया इसमें मत्स्य, मछली वाला। ये असमतापी यानी पिकिलो पिकिलोथर्मिक जंतु होता है। इसका शरीर शल्क द्वारा ढका होता है। ये क्लोम द्वारा शोषण करते हैं तथा पंख की मदद से चलते हैं। इसमें दो कक्ष वाला हृदय होता है, टू चैम्बर। शरीर धारारेखित होता है। उदाहरण के लिए रेहू, सिंघला या मछली सब है, समुद्री घोड़ा, उड़न मछली, मच्छर मछली आदि। आगे आपका एम्फीबिया या उभयचर। एम्फीबिया जो दोनों जगह रहेगा एम्फीबिया, ये असमतापी कशेरुकी है जिसमें चार टांग और शल्कहीन चर्म होता है। त्वचा कोमल रहने के कारण इसमें त्वचीय श्वसन होता है। इसके जीवन में दो अवस्थाएं होती है, एक टोडपोल जो जलीय होता है और एक वयस्क अवस्था जो कि ज़्यादा समय भूमि पर रहता है। हृदय तीन कक्षीय होते हैं, जो भी उभयचर होगा उसमें तीन कक्षीय होता है, जिसमें दो आलिंद और एक निलय होता है। जैसे हम लोगों में दो आलिंद और दो निलय होता है, चार चैम्बर का होता है हम लोगों का हार्ट। स्तनपायी सबका चार चैम्बर का होता है। जो जल में रहेगा सिर्फ उसका दो चैम्बर का, ऊपर पढ़े हुए थे मत्स्य वाला। और ये जो है इसमें क्या होता है, तीन चैम्बर होता है उभयचर वाले का। उदाहरण के लिए प्रोटियस, साइरेन, सलामेंडर टोड, मेढक और इक्थियोफिस। आगे सरीसृप रेप्टिलिया। ये असमतापी कशेरुकी है जिसमें सख्त साल की त्वचा होता है और ये सूखी जगह पर रहते हैं, यानी कुछ पानी में भी रह सकते हैं। श्वसन क्रिया इसमें फेफड़े के द्वारा होता है। हृदय तीन कक्षीय होगा, जैसे कि इसका एग्जाम्पल मगरमच्छ में सिर्फ चार कक्षीय होता है, नहीं तो सब में तीन कक्षीय होता है। इसमें कोई लार्वा अवस्था नहीं पाया जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऊपर पढ़े थे एम्फीबिया जो समुद्र और जल दोनों जगह रहेगा, मतलब लैंड और वाटर दोनों जगह रहेगा, उसमें तीन चैम्बर होता है। लेकिन मगरमच्छ में क्या है, चार कक्षीय है, तो इसको गलती नहीं कीजिए एग्जाम में। इनमें से कोई लार्वा अवस्था नहीं पाया जाता। उदाहरण के लिए कछुआ, घरेलू छिपकली, नाग, कड़ेत, अजगर, ये सब मगरमच्छ में तो चार हो गया। घड़ियाल और एलिगेटर इस समय तीन कक्षीय हृदय था और मगरमच्छ में क्या था, चार कक्षीय था। आगे आपका दिया एवीज। एवीज ये नियत ताप यानी वार्म ब्लडेड जंतु है। वार्म ब्लडेड वो हुआ जो ठंडी के टाइम में भी एडजस्ट करे, ठीक है ना। और कोल्ड ब्लडेड जो ठंडी के टाइम में आपको नहीं दिखेगा, जैसे छिपकली ठंडी में नहीं दिखेगा, ठीक है ना। ऐसे बोलते हैं सांप है, मेढक है, ठंडी में नहीं दिखेगा, वो सब है कोल्ड ब्लडेड। और जैसे चूहा हुआ, हम लोग हुए, वो वार्म ब्लडेड हुआ, ठीक ना। जिसका शरीर पंखों से ढका होता है, इनके अग्रपाद पंख के रूप में रूपांतरित हो जाते हैं। हृदय चार कक्षीय होता है और इनके जबड़े में दांत नहीं होता, जबड़ों में दांत नहीं होता। इनमें श्वसन फेफड़े द्वारा होता है। मादा में केवल वायु अंडवाहिनी पाई जाती है जिनमें मूत्राशय का अभाव होता है। उदाहरण के लिए कबूतर, मोर, शुतुरमुर्ग और उल्लू।
आगे वर्ग है अस्थीनिया, मतलब अस्थीनिया मेमेलिया जो हम लोग हुए। यह समतापी कशेरुकी है जिसका शरीर बालों से ढका रहता है। इनकी त्वचा में श्वेत और तेल ग्रंथियां होती है। मादा में दुग्ध ग्रंथियां भी होती है जो त्वचीय ग्रंथियों का रूपांतरण होता है। इसमें एक पेशीय विभाजन मध्यपट होता है जो स्तनियों का विशिष्ट लक्षण है। श्वसन फेफड़ा द्वारा होता है, श्वसन फेफड़ा द्वारा होता है। लामा एवं ऊंट को छोड़कर भारत सॉरी लामा एवं ऊंट को छोड़कर लाल रक्त कणिका यानी आरबीसी में केंद्रक नहीं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे जो ब्लड कैंसर होता है ना वो डब्ल्यूबीसी में होता है, क्योंकि डब्ल्यूबीसी में क्या होता है, सेल में न्यूक्लियस होता है, केंद्रक होता है, और कैंसर के लिए केंद्रक बहुत जरूरी होता है। तो आरबीसी जो हमारा रे, रेड ब्लड सेल है ना उसमें केंद्रक नहीं है, यानी कैंसर भी नहीं होता है। तो याद रखिएगा लामा एवं ऊंट को छोड़कर इसमें होता है, आरबीसी में भी केंद्रक होता है, लेकिन हम लोगों में जो होता है उसमें वो आरबीसी में केंद्रक नहीं होता। स्तनधारियों की तीन प्रमुख उपवर्ग हैं। पहला है इसमें प्रोटोथीरिया, ये अंडा देते हैं जैसे कि डक, विल्ड प्लेटिपस और स्पाइजिनी चींटीखोर। ये हो गया प्रोटोथीरिया, ये अंडा देता है। आगे मेटाथीरिया, ये अपरिपक्व बच्चे को जन्म देता है जो मार्सपियल नामक थैली में विकसित करते जैसे कि कंगारू हुआ। और लास्ट है यूथीरिया, ये विकसित बच्चे को जन्म देता है जैसे कि हाथी, शेर, कुत्ता, बिल्ली, खरगोश, वेल, मानव। मानव के जंतु जगत में स्थान, संघ कशेरुकी, उपसंघ में वर्टिब्रेटा, वर्ग में मेमेलिया, गण प्रेमेटा, उपंग में हम लोग एंथ्रोपोइडिया में आते हैं, कुल में होमोन होमोनिडी, वंश में होमो और जाति में इसमें होमोसेपियंस तो पता ही है। ये सब रिपीट कर लेते हैं। किस संघ में आता है मनुष्य? कशेरुकी में। उपसंघ हम लोग का वर्टिब्रेटा है, वर्ग मेमेलिया, गण प्राइमेटा, उपगण एंथ्रोपोइडिया, कुल होमोनिडा। अब जो धार्मिक वाले होंगे उनको यहाँ पे हिंदी मुस्लिम दिखाई नहीं होगा, दुख हुआ होगा। <laughs> चलिए आगे आते हैं। आगे हमारा एक्सरसाइज है सेल, कोशिका, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए इसको। कोशिका यहाँ से स्टार्ट होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला तो अभी हम पढ़ेंगे कोशिका, फिर कोशिका विभाजन। कोशिका सजीवों की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है, संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। कोशिका जैव रासायनिक अणुओं से बनी एक रचना है। कोशिका जैव रासायनिक अणुओं से बनी एक रचना है। यह कोशिका झिल्ली से घिरा रहता है। कोशिका झिल्ली जो सेलवाल होता है, उस हालांकि सेलवाल को हम कोशिका भित्ति कहते हैं, उसके अंदर जो होता है वो झिल्ली होता है, तो ये कोशिका झिल्ली से घिरा होता है। इसके अंदर जीव द्रव्य और केंद्रक होता है, जीव द्रव्य और केंद्रक होता है। कोशिका के अध्ययन को हम साइटोलॉजी कहते हैं। कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहते हैं। सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक ने कॉर्क में कॉर्क के एक टुकड़े को सूक्ष्मदर्शी से देखा। इसमें अनेक कोठरियां यानी चैम्बर थी, जिसे उन्होंने सेल नाम दिया। सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में रॉबर्ट हुक ने कॉर्क में इसका खोज किया, सेल का खोज किया और उसे ही उसने सेल नाम दिया। लिवेन हुक ने 1600, देखिए इसमें दो प्रश्न आ जाता है ना कि खोज किसने किया, नामकरण किसने किया, ठीक ना। तो सेल नाम किसने दिया, रॉबर्ट हुक ने दिया, और खोज भी इसी ने ही किया, रॉबर्ट हुक ने। लिवेन हुक ने 1674 में सूक्ष्मदर्शी से जीवाणु, प्रोटोजोआ तथा अन्य जीवित कोशिकाओं का भी पता लगा, क्योंकि जो इलेक्ट्रिक जो सूक्ष्मदर्शी होता है ना उसका खोज भी यही किया था। तो जाहिर सी बात है जो भी छोटे छोटे पदार्थ थे उसको वो देखा और इसका खोज कर ले। जैसे कि आ, हम पढ़ते हैं गैलीलियो के बारे में, तो वो दूरबीन का खोज किया था, तो जो भी ग्रह दूर दूर है सबका खोज वही कर लिया। तो ये एक लॉजिक होता है, याद रह जाएगा। रॉबर्ट ब्राउन ने 1831 में कोशिका में केंद्रक का पता लगाया। रॉबर्ट ब्राउन 1831 में पता लगाया कि कोशिका में केंद्रक भी है, केंद्रक का पता लगाया। पुरकिंजे ने अठारह में तथा वॉन मोल ने 1846 में कोशिका में पाए जाने वाले अर्ध तरल और दानेदार पदार्थ को जीव द्रव्य यानी फोटोप्लाज्म नाम दिया था, फोटोप्लाज्म। 1855 में रुडोल्फ रुडोल्फ विर्चो ने बताया कि नई कोशिकाएं पहले से मौजूद कोशिकाओं के विभाजन से उत्पन्न होता है। नई कोशिकाएं पहले से मौजूद कोशिकाओं के विभाजन से उत्पन्न होता है। कोशिका सिद्धांत। जर्मन वैज्ञानिक स्लाइडेन और स्वान ने अठारह में कोशिका सिद्धांत प्रस्तुत किया। काफी इंपॉर्टेंट है। कोशिका सिद्धांत किसने दिया? स्लाइडेन और स्वान ने। स्लाइडेन और स्वान ने कब दिया? अठारह में। प्रत्येक जीव एक या अनेक कोशिकाओं का बना होता है। प्रत्येक जीव की उत्पत्ति एक कोशिका से होती है। प्रत्येक कोशिका स्वतंत्र इकाई है, लेकिन सब मिलकर किसी कार्य को संपन्न करती है। प्रत्येक कोशिका में एक केंद्रक होता है जो कोशिका का मुख्य कार्यकर्ता होता है। क्लियर? आगे कोशिका का आकार। कोशिका का आकार, सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा, सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकम होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सबसे छोटी कोशिका कौन सा हुआ? माइकोप्लाज्मा गैलीसेप्टिकम, जिसका आकार 0.1 माइक्रोमीटर होता है। 0.1 माइक्रोमीटर होता है। इसे pleuro pleuro pneumonia like organism, pleuro pneumonia like organism भी कहा जाता है। सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग का अंडा होता है, जिसका आकार 170 mm गुने 135 mm होता है। तंत्रिका कोशिका, जिसमें न्यूरॉन है, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। तंत्रिका तंत्रिका जो है, तंत्रिका कोशिका मतलब न्यूरॉन, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। अब आगे कोशिका का प्रकार दिया गया है। संख्या के आधार पर, कोशिका की संख्या के आधार पर जीव दो प्रकार के होते हैं। एक तो है एक कोशिकीय यानी यूनिसेलर और दूसरा है बहुकोशिकीय मल्टी सेलुलर। यूनि मतलब एक ही होता है, तो आसानी से समझ जाएंगे। इसके शरीर में केवल एक कोशिका होता है जिसका वो बना होता है, जैसे कि अमीबा, पैरामीशियम, युगलिना, ये सब एक कोशिकीय हुआ, अमीबा, पैरामीशियम और युगलिना।
आगे है बहुकोशिकीय यानी मल्टी सेलुलर। इनका शरीर एक से अधिक कोशिका का बना होता है, जैसे कि केचुआ, मेढक, पक्षी, मनुष्य आदि। केचुआ, मेढक, पक्षी, मनुष्य, ये सब क्या हुआ? बहुकोशिकीय हुआ। आगे दूसरा पॉइंट दिया है केंद्रक की संरचना के आधार पर विभाजन। केंद्रक की संरचना के आधार पर भी दो टाइप का होता है। अभी ऊपर में भी हम लोग पढ़े हुए थे प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक, जब विकेटियर का मोलास्का प्रोटिस्टा पढ़ रहे थे उस टाइम भी जिक्र किए हुए थे। तो पहला है प्रोकैरियोटिक कोशिका, इसमें केंद्रक बिना केंद्रक झिल्ली का होता है। इसमें जो केंद्रक होता है बिना केंद्रक झिल्ली का होता है, और जो केंद्रक होता है वो पूरा डेवलप नहीं होता है, ठीक ना, नहीं के बराबर होता है। प्रत्येक प्रोकैरियोटिक कोशिका एक कड़ी कोशिका भित्ति से घिरा होता है, जिसके नीचे अर्धपारगम्य यानी सेमी पैरामिएबल प्लाज्मा झिल्ली पाई जाती है। कोशिका भित्ति में म्यूरियन पाए जाने के कारण यह दृढ़ होता है। जीवाणु की कोशिका भित्ति के अभिरंजन में होने वाले अंतर के आधार पर इसे दो भाग में बांटा गया है। पहला इसमें ग्राम पॉजिटिव जीवाणु, ये जीवाणु ग्राम अभिरंजन यानी ग्राम स्टेन को ग्रहण कर बैंगनी रंग बनाए जाते हैं। ग्राम पॉजिटिव जीवाणु, ये जीवाणु ग्राम अभिरंजन को ग्रहण करके बैंगनी रंग बनाते हैं। और दूसरा है ग्राम नेगेटिव जीवाणु, ये जीवाणु में बैंगनी रंग पूर्ण रूप से घुल जाते हैं। इन कोशिकाओं में अंगक जैसे ग्लोजिकॉय, माइटोकॉन्ड्रिया, अंतःप्रद्रव्यीय जालिका आदि नहीं पाया जाता है। रिपीट करते हैं, इन कोशिकाओं में अंगक जैसे ग्लोजिकॉय, माइटोकॉन्ड्रिया, अंतःप्रद्रव्यीय जालिका आदि नहीं पाए जाते हैं। इनमें एक विशिष्ट संरचना मेजोसोम्स, मेजोसोम्स पाई जाती है जो कोशिका भित्ति के निर्माण में मदद करती है। कोशिका द्रव्य में 70S प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं जो प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेता है। कोशिका द्रव्य में 70S प्रकार का राइबोसोम पाया जाता है जो कि प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेता है। इस कोशिका में हिस्टोन रहित गोलाकार दो कड़ी वाले डीएनए पाए जाते हैं। हिस्टोन रहित, हिस्टोन नहीं होता, दो आ, कड़ी वाले डीएनए पाए जाते हैं जिसे न्यूक्लियोइड कहा जाता है। एक गोलाकार जीनोमिक डीएनए रहता है, इसके बाहर दूसरा गोलाकार डीएनए होता है। छोटे डीएनए को प्लाज्मिड कहते हैं, छोटे डीएनए को प्लाज्मिड कहते हैं। विखंडन एवं मुकुलन के द्वारा कोशिका का विभाजन होता है। विखंडन और मुकुलन के द्वारा कोशिका का विभाजन होता है। उदाहरण के लिए बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, नीलहरित शैवाल है। आगे यूकैरियोटिक कोशिका जिसमें न्यूक्लियस यानी सेल का जो केंद्रक है वो होता है अच्छे से। इलेक्ट्रॉनिक सूक्ष्मदर्शी से कोशिका का विस्तृत अध्ययन संभव हुआ है। एक यूकैरियोटिक कोशिका से मतलब एक जो यूकैरियोटिक कोशिका होता है इसके निम्न भाग दिए गए हैं। पहला इसमें कोशिका झिल्ली यानी सेल मेम्ब्रेन, यह कोशिका की जीवित झिल्ली होती है। यह कोशिका की जीवित झिल्ली है। यह एक कोशिका को दूसरी से तथा बाहरी वातावरण से अलग करता है। यह कोशिका को दूसरे कोशिका से और बाहरी वातावरण से अलग करता है, क्योंकि इस पे होता है सेल मेम्ब्रेन। कोशिका झिल्ली में लिपिड 28 से लेकर उनासी प्रतिशत, प्रोटीन 20 से लेकर 70 प्रतिशत, कार्बोहाइड्रेट एक दशमलव पाँच परसेंट तथा जल 20 परसेंट विद्यमान होता है कोशिका झिल्ली में। कोशिका झिल्ली की संरचना के संबंध में सिंगर और निकलसन द्वारा प्रस्तुत तरल मोज़ेक मॉडल सर्वमान्य है। सिंगर और निकलसन का, सिंगर और निकलसन का कोशिका झिल्ली के बारे में। अब इसका कार्य क्या है? यह अर्धपारगम्य झिल्ली होता है जो पदार्थ के अभिगमन में मदद करता है। यह कोशिका को एक निश्चित आकार प्रदान करता है। यह कोशिकांगों को सुरक्षा प्रदान करता है। यह कोशिकांगों को सुरक्षा प्रदान करता है। आगे कोशिका भित्ति यानी सेल वॉल, यह केवल पादप कोशिकाओं में पाई जाती है। यह केवल पादप कोशिकाओं में पाई जाती है। यह अजीवित पदार्थों से बनी दृढ़ तथा रक्षात्मक परत होती है। यह अजीवित पदार्थों से बनी दृढ़ तथा रक्षात्मक परत होती है जो कोशिका को एक निश्चित आकार प्रदान करती है। कोशिका भित्ति मुख्यतः सेलुलोज का बना होता है। कोशिका भित्ति मुख्यतः सेलुलोज का बना होता है। आगे इसका प्रमुख कार्य दिया गया है। कोशिका को निश्चित आकृति प्रदान करना, कोशिका को निश्चित आकृति प्रदान करना, कोशिकाओं को सुरक्षा प्रदान करना। आगे माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज सर्वप्रथम अल्टमैन ने 1890 में किया था। अल्टमैन ने 1890 में किया। बेंडा ने इसे माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया था। बेंडा ने इसे माइटोकॉन्ड्रिया नाम दिया। इसकी चौड़ाई जीरो दशमलव टू माइक्रोमीटर से लेकर दो माइक्रोमीटर और लंबाई जो है सात माइक्रोमीटर या उससे अधिक होता है। इसकी संख्या पचास से लेकर पचास हजार प्रति सेकंड प्रति कोशिका तक होता है। यह दोहरी झिल्ली की रचना है। इसमें भीतरी झिल्ली में अंगुली जैसा उभार होता है जिसे क्रिस्टी कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया में द्रव पाया जाता है जिसे क्या कहते हैं? मैट्रिक्स कहते हैं। मैट्रिक्स। अब प्रमुख कार्य है, यह कोशिका श्वसन में हेल्प करता है, सहायक होता है। माइटोकॉन्ड्रिया में कोशिकीय श्वसन के समय एटीपी का निर्माण होता है। यहाँ एटीपी संग्रहित रहता है जो आवश्यकता पड़ने पर उपयोग में लाया जाता है। इसीलिए इसे ऊर्जा का शक्तिगृह यानी power house of the cell या ऊर्जा का भंडारगृह, स्टोर ऑफ एनर्जी कहा जाता है। अब चौथा जो टर्म उसमें होता है सेल में वो है लवक। लवक यानी प्लास्टाइड्स। जीवाणु कुछ शैवाल एवं कवकों को छोड़कर सभी पौधों में लवक पाए जाते हैं। लवक तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें पहला दिया गया है अवर्णी लवक यानी ल्यूकोप्लास्ट। ल्यूकोप्लास्ट ये रंगहीन होते हैं और जड़ भूमिगत तने में पाए जाते हैं। इसका भी तीन प्रकार का है। एमाइलोप्लास्ट, एमाइलोप्लास्ट यह मंड यानी स्टार्च को संचित करता है। दूसरा है एलायोप्लास्ट, यह वसा को संचित करता है, एलायोप्लास्ट। तीसरा है एल्यूरोप्लास्ट, एल्यूरोप्लास्ट यह प्रोटीन का संग्रह करता है, एल्यूरोप्लास्ट।
अब दूसरा वर्गिक लवण जो क्लोरो क्रोमोप्लास्ट है, क्रोमोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट को क्लोरोप्लास्ट से नहीं, क्लोरोप्लास्ट तो हरा रंग का हो गया, क्रोमो हो जाता है डिफरेंट कलर, ठीक है ना, डिफरेंट कलर का। ये रंगीन लवक होते हैं जो मुख्यतः फूलों और फलों में पाए जाते हैं। यह रंगीन वर्णकों के चलते कीड़े फूलों को आकर्षित होकर परागकण यानी पॉलिनेशन करता है। गाजर में कैरोटीन, टमाटर में लाइकोपीन पाया जाता है। ये सब क्रोमोप्लास्ट का, क्रोम जैसे क्रोम ब्राउजर है वो डिफरेंट कलर का होता है, रेड का व्हाइट का ऐसा होता है ना, तो कलर क्रोमो से याद रखिएगा, क्रोम से, ठीक ना। तो गाजर में कैरोटीन और टमाटर में थोड़ा लाइकोपीन होता है, याद रखिएगा। इसके बाद हरित लवक तो पता ही होगा, क्लोरोप्लास्ट, इसी के कारण प्लांट हरा होता है। तो ये हरे रंग के होते हैं जो हरी पत्तियों में पाए जाते हैं। इनके द्वारा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया संपन्न होती है। क्लोरोप्लास्ट का हरा रंग पर्णहरित यानी क्लोरोफिल के कारण ही होता है। क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है तो मैग्नीशियम, ठीक है ना, मैग्नीशियम। बहुत बच्चे लोहा टिक करते हैं, हम भी किए थे एक बार एग्जाम में लोहा टिक, तो याद रखिएगा क्लोरोफिल में मैग्नीशियम होता है, मैग्नीशियम। <clears throat> आगे आपका दिया है पांचवा टर्म ग्लॉजिकाय, ग्लॉजी मतलब ग्लॉजी बॉडीज। इसका खोज कैमिलो ग्लॉजी ने किया था। कैमिलो ग्लॉजी ने अठारह सौ अंठानवे में किया था। यह विभिन्न आकार की चपटी तथा मुड़ी हुई थैलियों का एक समूह है। यह विभिन्न आकार की चपटी तथा मुड़ी हुई थैलियों का एक समूह है, जिसका कार्य क्या है? यह प्रोटीन के स्राव में सहायक है। यह प्रोटीन के स्राव में सहायक है। लाइसोसोम के निर्माण में भी सहायक है। लाइसोसोम के निर्माण में सहायक है। कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण ग्लॉजी द्वारा होता है। कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण ग्लॉजी द्वारा होता है। एक्रोसोम, एक्रोसोम के निर्माण में ये सहायक होता है। ग्लॉजी की स्रावित कणिकाएं रिक्तियों में प्रवेश करती है तथा इनकी झिल्ली कोशिका झिल्ली के भीतरी झिल्ली में संगलित हो जाती है। फिर एक्सोसाइटोसिस द्वारा स्रावित पदार्थ बाहर की ओर मुक्त हो जाते हैं। इसलिए ग्लाज, इसलिए ग्लॉजी कॉ की कोशिका का यातायात प्रबंधक भी कहा जाता है। लास्ट है, मतलब सॉरी छठा है, अंतः प्रद्रव्य जलिका, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसका खोज 1945 में पोर्टर ने किया था। पोर्टर। ये प्रोकैरियोटिक एवं अस्थनी के लाल रुधिर कण यानी आरबीसी को छोड़कर सभी कोशिकाओं में पाए जाते हैं। मैंने ऊपर भी जिक्र किया था कि रेड ब्लड सेल में कैंसर नहीं होता क्योंकि उसमें ये नहीं होता, प्रोकैरियोटिक यानी केंद्रक नहीं होता। यह सक्रिय कोशिकाओं में जिनमें प्रोटीन, वसा एवं हार्मोन संश्लेषित होता है अधिक विकसित होती है, जैसे कि यकृत और अग्नाशय की कोशिकाओं में। यकृत और अग्नाशय की कोशिकाओं में ये दो प्रकार के होते हैं, चिकनी यानी स्मूथ अंतः प्रद्रव्य जलिका, इसमें राइबोसोम उपस्थित नहीं रहता। ये उन कोशिकाओं में अधिक पाए जाते हैं जिनमें वसा तथा हार्मोन संश्लेषित होता है, जिसमें वसा और हार्मोन संश्लेषित होता है। आगे है रुक्ष अंतः प्रद्रव्य जलिका, इन पर राइबोसोम पाए जाते हैं। ये प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेता है, ये प्रोटीन संश्लेषण में भाग लेता है। प्रमुख कार्य, ये कोशिका को यांत्रिक सहारा प्रदान करता है, ये कोशिका को यांत्रिक सहारा प्रदान करता है, प्रोटीन, वसा एवं हार्मोन संश्लेषण में सहायक होता है।
कोशिका के अंदर कोशिका द्रव्य और कोशिका द्रव्य के विभिन्न पदार्थों का अंत अंतः कोशिका परिवहन में सहायक है। कोशिका विभाजन के समय नई केंद्रक झिल्ली का निर्माण करना, कोशिका विभाजन के समय नई केंद्रक झिल्ली का निर्माण करना। आगे राइबोसोम, इसके खोजकर्ता पेलाडे हैं, इसके खोजकर्ता पेलाडे हैं। राइबोसोम अंत प्रद्रव्यीय जलिका के ऊपर बिखरे हुए या कोशिका द्रव्य में स्वतंत्र रूप से रहता है। राइबोसोम यह पादप और जंतु कोशिका दोनों में पाया जाता है, लेकिन स्तनी लाल रक्त कणिका यानी आरबीसी में यह नहीं पाया जाता है। ये आरएनए एवं प्रोटीन के बने होते हैं जिनकी मात्रा लगभग बराबर होती है। जब ये समूह में रहते हैं तो इन्हें पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम कहा जाता है। पॉलीसोम या पॉलीराइबोसोम कहा जाता है। राइबोसोम दो प्रकार के होते हैं, एक तो सेवेंटी एस राइबोसोम और दूसरा है eighty S ribosome. Seventy S ribosome, इसमें दो उपभाग होते हैं, थर्टी एस और फिफ्टी एस। ये प्रोकैरियोटिक में पाए जाते हैं। जो फिफ्टी एस हुआ ये सेवेंटी एस, ये प्रोकैरियोटिक में, और एट्टी राइबोसोम इसमें दो सब यूनिट होते हैं, फोर्टी एस और सिक्सटी एस, ये यूकैरियोटिक में पाया जाता है। जैसे कि यहाँ पे सेवेंटी एस वाला थर्टी और फिफ्टी वाला था और एट्टी में फोर्टी और एट्टी में दिया है। चित्र राइबोसोमस में ये, ये हो गया प्रोकैरियोटिक और दूसरा क्या हो गया यूकैरियोटिक वाला। आगे आते हैं मुख्य कार्य, यह प्रकाश संश्लेषण यानी प्रोटीन सिंथेसिस, प्रोटीन संश्लेषण का केंद्र होता है, इसीलिए इसे प्रोटीन फैक्ट्री भी कहा जाता है। अब आगे है अपना लाइसोसोम। लाइसोसोम इसका खोज डी डुबे ने किया, डी डुबे ने किया था। यह एक थैलीनुमा रचना है जो झिल्ली द्वारा घिरा होता है। यह एक थैलीनुमा रचना है जो कि झिल्ली द्वारा घिरा होता है। ये बहुरूपता यानी पॉलीमोर्फिन को दर्शाता है। इनमें पाचन एंजाइम होते हैं जिनका निर्माण ग्लोजिकाय में होता है, ग्लोजिकाय में। लाइसोसोम जब फटते हैं तो इनके उपस्थित एंजाइम कोशिकांगों को नष्ट कर देते हैं, इसीलिए इन्हें आत्महत्या की थैली कहा जाता है लाइसोसोम को। इसका काम क्या सब है? ये बाह्य कोशिकाएं एवं अंतः कोशिकाएं पाचन में सहायक होता है। यह कोशिका विभाजन में सहायता करता है। आगे नौवां दिया गया है तारकाय सेंट्रोसम। इसकी खोज 1888 में टी बोबरी ने किया था। इसमें यह केवल जंतु कोशिका में पाया जाता है। जंतु कोशिका इसके अंदर एक या दो कण जैसी रचनाएं होती है जिन्हें सेंट्रियोल कहते हैं, सेंट्रियोल। यह कोशिका विभाजन के समय तरंग, तुर्क तंतु, तुर्क तंतु स्पाइडल फाइबर का निर्माण करता है। आगे रसधमनियां वोकोल्स, ये पादप कोशिकाओं में प्रमुखता से मिलती है, किंतु जंतु कोशिकाओं में एक या अधिक किंतु छोटी होती है। रसधानिया में कोशिका रस भरा होता है जो निर्जीव पदार्थ होता है। आगे है केंद्रक, न्यूक्लियस। केंद्रक का खोज 1831 ईस्वी में रॉबर्ट ब्राउन द्वारा किया गया था, रॉबर्ट ब्राउन।
यह गोल रचना जो कि कोशिका के मध्य में पाया जाता है। केंद्रक में अनुवांशिक तत्व यानी डीएनए पाए जाते हैं और यह कोशिका के क्रियात्मक कार्यों का नियंत्रण करता है। आगे यहाँ पे रचना दिया गया है जिसमें ऊपर के तरफ outer nuclear membrane, inner nuclear membrane, ये अंदर वाला, मतलब ये जो ऐसा है ऊपर वाला आउटर और नीचे वाला इनर। यहाँ पे जो खुला हुआ है ये टू टू इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम्स, ये जो जाली जैसा है राइबोसोम्स, अंदर में जो झिल्ली है मतलब वो बिंदी बिंदी वो है न्यूक्लियोप्लाज्म। इधर अंदर वाला जो बॉक्स है उसके अंदर में ये है पेरी न्यूक्लियर स्पेस। फिर यहाँ पे ये है पोर इन न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, अंदर वाला जो बॉक्स है उसका परत क्रोमेटिन नेटवर्क, क्रोमेटिन नेटवर्क, इचरोमेटिन गोल गोल वाला, न्यूक्लियस केंद्रक के अंदर न्यूक्लियस, हेट्रो, हेट्रोक्रोमेटिन, हेट्रोक्रोमेटिन ये मोटा सा ये वाला जो है हेट्रो, आगे रचना दिया गया है। केंद्रक के चारों ओर केंद्रकीय आवरण जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है, जो केंद्रकीय तत्व को कोशिका द्रव्य से अलग करता है। आवरण दो झिल्लियों का बना होता है जिसमें केंद्रक झिल्ली पाए जाते हैं। केंद्रक में पाया जाने वाला द्रव्य केंद्रक द्रव्य यानी न्यूक्लियोप्लाज्म कहलाता है, जिसमें प्रोटीन, फास्फोरस एवं न्यूक्लिक एसिड पाया जाता है। केंद्रक द्रव्य में धागा जैसी रचना पाई जाती है जिसे क्रोमेटिन का जाल कहते हैं, क्रोमेटिन नेटवर्क। क्रोमेटिन कोशिका विभाजन के समय मोटी आकृति बनाते हैं जिसे क्रोमोसोम कहते हैं। क्रोमेटिन में histone protein, non histone protein, DNA और आरएनए पाया जाता है। केंद्रक द्रव्य में एक गोलाकार रचना केंद्रिका पाया जाता है। केंद्रिका में आरएनए का संश्लेषण और राइबोसोम का निर्माण होता है। इसका प्रमुख कार्य क्या है? केंद्रक में मौजूद डी केंद्रक में मौजूद डीएनए अनुवांशिकी लक्षण से संबंधित है। केंद्रक प्रोटीन संश्लेषण के लिए आवश्यक आरएनए का निर्माण करता है। केंद्रक प्रोटीन संश्लेषण के लिए आवश्यक आरएनए का निर्माण करता है। आगे गुणसूत्र, क्रोमोसोम। क्रोमोसोम शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग 1888 में वाल्डेयर ने किया था। समसूत्री कोशिका विभाजन की मेटाफेज एवं एनाफेज अवस्था में क्रोमोसोम स्पष्ट दिखाई देता है। प्रत्येक जाति यानी स्पीसीज के जीवधारियों की कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या निश्चित रहती है, जैसे मनुष्य में 46 गुणसूत्र, ड्रोसोफिला में 8 गुणसूत्र आदि। आगे मनुष्य, जिसमें होता है 46 गुणसूत्र, 44 गुणसूत्र ऑटोसोमस और 2 गुणसूत्र सेक्स गुणसूत्र। लास्ट वाला जो होता है वो सेक्स वाला ही होता है। जो मादा होगा उसमें एक्स एक्स, पुरुष में क्या होता है एक्स वाई, और जो बच्चा होगा अगर महिला में तो एक्स ही आएगा, पुरुष से अगर एक्स आ गया तो लड़की हो गई, और अगर बॉय आ गया तो लड़का हो गया। और जो 44 है शरीर के कायिक लक्षणों का निर्धारित करता है। क्रोमोसोम की संख्या कायिक यानी सोमेटिक कोशिका के द्विगुणित तथा जनन कोशिका में अगुणित होता है। अब आगे यहाँ क्रोमोसोम का स्ट्रक्चर दिया है, संरचना दिया गया है, जिसमें ऊपर जो है वो टेलोमेर है, नीचे ये वाला पेलिकल है, पेलिकल।
ये धंसा हुआ है सेकेंडरी, सेकेंडरी सेंट्रिक, सेंट्रिक्शन सेकेंड है। क्रोमा, क्रोमेमेटा, क्रोमोमेटा नीचे वाला ये नली जैसा। आगे प्राइमरी, ये धंसा हुआ फिर प्राइमरी कंस्ट्रक्शन, ये जो बढ़ा हुआ है इसे वो है satellite, secondary contraction first nuclear organiser, और नीचे यहाँ इस साइड से सेंट्रोमेयर दिया गया है। क्रोमोसोम का निर्माण एक कुंडलित तंतु क्रोमोनीमा से होता है जो कि मैट्रिक्स में स्थित होता है। क्रोमोसोम की दो कुंडलित भाग कैमेटिड कहलाता है। कैमेटिड में दो क्रोमेटा होता है, दो क्रोम, क्रोमोनीमेटा होता है। क्रोमेटिड एक गोलाकार कण सेंट्रोमियर से जुड़ा होता है। यहाँ एक संकुचन पाया जाता है जिसे प्राथमिक संकुचन यानी प्राइमरी कंस्ट्रक्शन कहते हैं, जो धसा हुआ पार्ट था। कोशिका विभाजन के समय तुर्क तंतु जो स्पेडल फाइबर एस्ट्रोमियर से जुड़ा होता है। प्राथमिक संकुचन के अलावा एक द्वितीयक संकुचन भी पाया जाता है जिसे न्यूक्लियो ओवर ऑर्गेनाइजर कहा गया था। न्यूक्लियो ओवर ऑर्गेनाइजर के बाद की गोलाकार रचना को सैटेलाइट कहते हैं और इसे क्रोमोसोम को सेट क्रोमोसोम कहा जाता है। क्रोमोसोम के दोनों अंतरिम सिरे को टोलोमियर, जैसे इस बढ़ा हुआ था टोलोमियर कहते हैं। प्रमुख कार्य इसका क्रोमोसोम, क्रोमोसोम अनुवांशिक गुणों का वाहक होता है। अब आगे है nucleic acid. Nucleic acid German वैज्ञानिक फ्रेडरिक मिसर ने अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में केंद्रक से न्यूक्लिक एसिड को अलग कर उसे न्यूक्लियॉन नाम दिया था। ये दो प्रकार के होते हैं, डीएनए और RNA. DNA deoxyribonucleic acid, deoxyribonucleic acid और आरएनए राइबोन्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड जो होता है उसका रासायनिक संरचना दिया है। न्यूक्लिक एसिड में carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus आदि पाए जाते हैं। कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और फास्फोरस। न्यूक्लिक एसिड में अनेक न्यूक्लियोटाइड होते हैं जो निम्न यौगिक के बने होते हैं। Nucleotides, sugar, phosphate, nitrogen base. Sugar का दो टाइप से दिया गया है, डॉक्सीराइबोस और राइबोस। और वही नाइट्रोजन बेस का भी दो टाइप दिया गया है, प्यूरिन और पैरामिडाइन। प्यूरिन का दो पार्ट है, एडानिन और गुआनिन, जबकि पैरामिडाइन तीन पार्ट का दिया गया है, साइटोनाइन, थायमीन, साइटोसिन है, थायमीन है और यूरेकल। न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड बनता है न्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट को मिलाने से। न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड है ये, ये टाइड था, ये साइड है। न्यूक्लियोसाइड बनता है शर्करा और नाइट्रोजनी क्षार से। क्षार क्या होता है? एडिनिन हमेशा थायमीन के साथ दो हाइड्रोजन आबंध बनाते हैं। यह गुआनिन व साइटोसिन तीन हाइड्रोजन बंध बनाते हैं। जो टोसिन होता है साइटोसिन, ये तीन हाइड्रोजन और वो दो हाइड्रोजन। आगे है डीएनए।
यह एक न्यूक्लिक एसिड है जो केंद्रक में पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया तथा हरित लवण जो क्लोरोप्लास्ट में डीएनए कुछ मात्रा में पाया जाता है। डीएनए यह न्यूक्लिक एसिड है जो केंद्रक में पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक में भी डीएनए कुछ मात्रा में पाया जाता है। डीएनए में डीऑक्सीराइबोस शर्करा पाया जाता है। नाइट्रोजन क्षार के अंतर्गत फ्यूरिन में एडिनिन और गुआनिन तथा पैरामिडीन में साइटोसिन और थाइमिन पाया जाता है। प्रत्येक न्यूक्लियोइड एकांक जो मोनोमेर के आधार पर रचना में फॉस्फेट शर्करा फॉस्फेट की एक लंबी कड़ी होती है। यह आधार रचना एक पार्श्व कड़ी में क्षार द्वारा जुड़ी होती है। आगे वाटसन एवं क्रिक ने उन्नीस सौ तिरपन में डीएनए का द्विकुंडलीकृत रचना मॉडल प्रतिपादित किया था, जिसके लिए उन्हें उन्नीस सौ बासठ में नोबेल प्राइज दिया गया था, वाटसन और क्रिक को। वाटसन और क्रिक। डीएनए का कार्य क्या है? यह अनुवांशिक क्रियाओं का संचालक होता है। यह प्रोटीन संश्लेषण का नियंत्रण भी करता है। आरएनए यह भी एक न्यूक्लिक एसिड है जिस, जिसमें राइबोज शर्करा पाया जाता है आरएनए में। नाइट्रोजन क्षार में थायमीन के स्थान पर यूरेसिल होता है, यूरेसिल। ये तीन प्रकार के होते हैं। आरआरएनए यानी राइबोसोमल आरएनए, ये संपूर्ण आरएनए का 80% होता है। यह कोशिका द्रव्य में पाया जाता है और राइबोसोम के निर्माण में सहायक होता है। एमआरएनए मैसेंजर आरएनए, यह डी यह डीएनए से बनता है और कोशिका द्रव्य में अमीनो एसिड द्वारा प्रोटीन संश्लेषण करता है। टीआरएनए यानी ट्रांसफर आरएनए, यह प्रोटीन संश्लेषण के लिए विभिन्न अमीनो एसिड को राइबोसोम तक पहुंचाता है। अब आगे है सेंट्रल डोगमा क्या है? सेंट्रल डोगमा जैसे डीएनए ट्रांसपोरेशन, डीएनए ट्रांसलेशन, प्रोटीन, ये कुछ वायरस में ऐसा होता है। अब आगे यहाँ आरएनए और डीएनए में अंतर दिया गया है। डीएनए पहले, यह प्रायः सभी जीवों में अनुवांशिक पदार्थ होता है। आरएनए कुछ ही वायरस का अनुवांशिक पदार्थ होता है। डीएनए शर्करा डीऑक्सीराइबोज है और ये शर्करा राइबोज होता है। डीएनए, इसे डीएनए है, डीएनए और इसे आरएनए है। तो इसमें नाइट्रोजनी क्षार एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन एवं थाइमिन होता है, जिसमें नाइट्रोजनी क्षार में एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन और यूरेसिल होता है। डीएनए में केंद्रक पाया जाता है, इसमें केंद्रक कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। आगे पादप व जंतु कोशिका में अंतर। पादप कोशिका ग्लोजिका अनेक अनेक डॉक्टियोसोम के बने होते हैं। जंतु कोशिका यह जटिल संरचना के ग्लोजिकाई द्वारा पाए जाते हैं। कोशिका के मध्य एक बड़ी रसधानी यानी वैक्यूल पाया जाता है, जिसमें कोशिका में रसधानी होती है या नहीं भी होती है, किसी किसी में होता है, किसी में नहीं होता है। कोशिका भित्ति में लवक पाए जाते हैं, कोशिका भित्ति में लवक नहीं होता, अनुपस्थित होता है।
सेंट्रोसोम अनुपस्थित होता है, इसमें सेंट्रोसोम पाया जाता है, एनिमल वाले में सेंट्रोसोम पाया जाता है। अब आगे जो हमारा एक्सरसाइज है वो है कोशिका विभाजन, सेल डिवीजन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए इसको भी शुरू करते हैं। तो एक्सरसाइज है कोशिका विभाजन यानी सेल डिवीजन। कोशिका विभाजन द्वारा एक कोशिका अपने ही अनुरूप नई कोशिकाओं का निर्माण करता है। इस प्रक्रिया की सर्वप्रथम खोज फ्लेमिंग ने किया था। कोशिका विभाजन का खोज किसने किया था? फ्लेमिंग ने किया था। कोशिका विभाजन के प्रकार दिया गया असूत्री, समसूत्री और अर्धसूत्री, यानी एमिटोसिस, मिटोसिस और मियोसिस। पहला असूत्री विभाजन एमिटोसिस। इसमें एक कोशिका से दो संतति कोशिकाएं बनती है। इस विभाजन में क्रोमोसोम एवं तुर्क तंतु नहीं बनते हैं। इस प्रकार का विभाजन जीवाणुओं में पाया जाता है। आगे है समसूत्री विभाजन यानी मिटोसिस। इस विभाजन का आविष्कार वाल्टर फ्लेमिंग ने किया था तथा इन्होंने ही इस विभाजन को माइटोसिस नाम दिया था, मिटोसिस। यह विभाजन कायिक कोशिका यानी सेमेटिक सेल में होता है, सेमेटिक सेल में। समसूत्री विभाजन, इसका चार टैब दिया गया है, अंतरावस्था, पूर्वावस्था, मध्यावस्था, माफ कीजिएगा पांच अवस्था दिया गया, पश्चावस्था और अंत्यता अवस्था, अंत्यया अवस्था। अध्ययन के दृष्टिकोण से इसे पांच अवस्थाओं में बांटा गया है। पहला अंतरावस्था, इंट्राफेज। यह दो समसूत्री विभाजन के बीच की अवस्था होती है। यह तीन चरण में होता है, जी वन, एस और जी टू। जी वन अवस्था, इसमें सक्रिय आरएनए एवं प्रोटीन का संश्लेषण होता है। एस अवस्था, इसमें डीएनए का संश्लेषण होता है। जी टू अवस्था, समसूत्री विभाजन के लिए आवश्यक प्रोटीन एवं आरएनए का संश्लेषण होता है। आगे पूर्वावस्था, पूर्वावस्था प्रोफेज। कोशिका का वास्तविक विभाजन प्रोफेज से आरंभ होता है। क्रोमोसोम छोटे व मोटे हो जाते हैं तथा क्रोमोसोम अर्ध गुणसूत्र में विभाजित हो जाता है, जो कि सेंट्रोमियर द्वारा एक दूसरे से सटे रहते हैं। सेंट्रोमियर द्वारा इस अवस्था के अंत में केंद्रक झिल्ली, केंद्रक का लोप हो जाता है। आगे मध्यावस्था, मेटाफेज। इसमें क्रोमोसोम स्पष्ट दिखाई देता है तथा कोशिका के भूमध्य रेखा पर अवस्थित हो जाता है। आगे है पश्चावस्था, एनाफेज। प्रत्येक गुणसूत्र का सेंट्रोमियर दो टुकड़े में विभाजित होता है और क्रोमेटिड एक दूसरे से अलग होकर तुर्क के सहारे ध्रुवों की ओर चले जाते हैं। अंत्यावस्था यानी टेलोफेज। यह अवस्था प्रोफेज का लगभग उल्टा होता है। यह अवस्था प्रोफेज का लगभग उल्टा होता है। केंद्रक झिल्ली एवं केंद्रिका प्रकट हो जाते हैं और तुर्क तंतु का लोप हो जाता है। इस प्रकार दो केंद्रकों का निर्माण होता है। प्रत्येक संतति कोशिका यानी डॉटर सेल में गुणसूत्र की संख्या जनक कोशिका के बराबर होती है, इसीलिए इस विभाजन को समसूत्री विभाजन कहते हैं, समसूत्री विभाजन। आगे आपका अर्धसूत्री विभाजन, मेयोसिस।
अर्धसूत्री विभाजन केवल जनन कोशिकाओं में होता है, जिसके मध्य से जंतु में शुक्राणु एवं अंडाणु तथा पौधों में नर व मादा युग्मक बनते हैं। इस विभाजन प्रक्रिया में एक जनक कोशिका से चार संतति कोशिका का निर्माण होता है तथा विभाजन के पश्चात गुणसूत्रों की संख्या आधी रह जाती है, इसीलिए इसे अर्धसूत्री विभाजन कहा जाता है। अर्धसूत्री विभाजन की खोज वीजमैन ने किया था और फॉर्मर एवं मूरे ने कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन को मियोसिस नाम दिया था। मियोसिस के दो चरण होते हैं जिसमें वो संपन्न होता है। पहला दिया गया है मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकेंड। मियोसिस फर्स्ट में प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टेलीफेज होता है, जिसमें प्रोफेज को भी पांच टाइप में डिवाइड किया गया है। प्रोफेज में लेप्टो, लेप्टोटीन, जाइगोसिन, पैकिटीन, डिप्लोटीन, डाइकिनेसिस है। मियोसिस टू वाले में prophase two, metaphase two, anaphase two और टेलीफेज टू है। अब पहला है अर्धसूत्री, अर्धसूत्री first, reduction division, prophase first. यह सबसे लंबी अवस्था है जिसकी पांच उपशाखाएं होती है, जिसमें पहला है लेक्टोटीन, लेप्टो, लेक्टोटीन, यहाँ पे लेप्टो, लेप्टो, हाँ सही है, लेप्टोटीन। गुणसूत्र पतले धागे यानी क्रोम, क्रोमोनिमेटा की तरह दिखाई देता है तथा गुणित होता है। जाइगोटिक समजात गुणसूत्र एक साथ मिलकर जोड़े बनाते हैं जिसे स्ने, स्नेपिसिस कहा जाता है, समजात गुणसूत्र। आगे है पेकिटीन। प्रत्येक जोड़े के गुणसूत्र छोटे और मोटे होते हैं। द्वियुज में विभाजन से चार क्रोमेटिन बनते हैं, जिसे चतुष्टक कहते हैं। इस उपअवस्था में समजात गुणसूत्रों के क्रोमेटिडों व दूसरे गुणसूत्रों के क्रोमेटिडों के बीच हिस्से का वास्तविक आदान प्रदान होता है, जिसे जीन विनिमय यानी क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है। रिकॉम्बिनेज एंजाइम तीन विनिमय में सहायक होता है। आगे आपका डी पॉइंट है डिप्लोटीन। समजात गुणसूत्र अलग होने लगते हैं, लेकिन जोड़े के दो सदस्य पूरी तरह से अलग नहीं हो पाते, वे कहीं-कहीं आपस में जुड़ जाते हैं। इन स्थानों को काइजिमेटा कहते हैं, काइजिमेटा। आगे डाइकिनेसिस। डाइकिनेसिस केंद्रक झिल्ली एवं केंद्रक का लोप हो जाता है एवं कैंजिमेटा की संख्या कम हो जाती है, जिसका अत्यकरण हो जाता है। आगे दूसरा था मेटाफेज फर्स्ट। द्वियुज क्रोमोसोम, अ, भूमध्य रेखा पर अवस्थित होता है। एनाफेज फर्स्ट, सेंट्रोमियर का विभाजन नहीं होता, लेकिन वे अलग-अलग होकर कोशिका के दो ध्रुवों पर चले जाते हैं। इस अवस्था में गुणसूत्रों का विभाजन नहीं होता, बल्कि समजात गुणसूत्रों के अलग होने से गुणसूत्रों की संख्या अगुणित हो जाती है। आगे टीलोफेज फर्स्ट, प्रत्येक ध्रुव पर एक केंद्रक बन जाता है और कोशिका दो भागों में बट जाती है।
आगे अर्धसूत्री टू हेमोटेपिक डिवीजन। यह इस विभाजन में चार अवस्थाएं होती है तथा यह विभाजन माइटोसिस यानी समसूत्री विभाजन की तरह होता है। इस प्रकार अर्धसूत्री विभाजन के अंत में चार कोशिकाएं बनती है जिसमें गुणसूत्रों की संख्या अनुगुणित यानी हैप्लोइड होता रहता है। आगे यहाँ पे समसूत्री विभाजन और अर्धसूत्री विभाजन में अंतर दिया गया है। समसूत्री विभाजन यह केवल शारीरिक कायिक में पाया जाता है, जबकि अर्धसूत्री जो होता है यह जनन कोशिकाओं में भी होता है, सेक्स सेल में भी होता है। इसमें कोशिका का विभाजन एक बार होता है, जबकि इसमें कोशिका का विभाजन दो बार होता है। एक जनन कोशिका से दो संतति कोशिकाएं बनती है और एक जनन कोशिका से चार संतति कोशिकाएं बनती है। आगे सिनेपेसिस, सिनेपेसिस अनुपस्थित होता है इसमें, जबकि इसमें सोनोपेसिस प्रोफेज फर्स्ट में पाया जाता है। जीन विनिमय, जीन विनिमय नहीं होने से संतति कोशिकाओं के क्रोमोसोम की जीन व्यवस्था में कोई परिवर्तन नहीं होता है, जबकि इसमें अर्धसूत्री वन में, अर्धसूत्री जो फर्स्ट वाला होता है में क्रॉसिंग ओवर होने के कारण संतति कोशिकाओं में जिन अवस्थाओं में परिवर्तन होता है एवं अनुवांशिक विविधता पाई जाती है। प्रत्येक संतति कोशिका में गुणसूत्र टू एन जनक कोशिका गुणसूत्र टू एन के बराबर होता है, जबकि इसमें गुणसूत्र संख्या एन जनन कोशिका गुणसूत्र टू एन के आधा होता है। अब आगे जो हमारा एक्सरसाइज है वो है वनस्पति विज्ञान। जंतु विज्ञान हम पढ़ लिए, वनस्पति विज्ञान आगे है, तो इसको हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। सेशन अगर आपको अच्छा लग रहा हो मेरे भाई तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।